तुम रेफर कर लेना एक बार। Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani. और this channel is exclusively for class ninth I C S E and class tenth. हाँ, थोड़ा आज का ये लाइव सेशन थोड़ा लेट हो रहा है because of some personal reasons, and ये सेशन पर होने वाला है धमाकेदार, जी धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि G S T goods and service tax, ये बहुत बार आपके पास नाम आ रहा होगा, आप हर जगह सुन रहे हैं कि सर इसमें जीएसटी लगता है, उसमें जीएसटी, सब पे जीएसटी लगता है, सर है क्या ये जीएसटी? तो यही चैप्टर आपका आज सिलेबस में है। पहला चैप्टर है मैथ्स का। तो गवर्नमेंट ने नाइनटीन सेवनटीन में, फर्स्ट जुलाई नाइनटीन सेवनटीन में जीएसटी एक्ट नाम का एक कानून देश में पास किया, हाँ मोदी गवर्नमेंट ने, और तब से हमारे देश में वन नेशन वन टैक्स की थ्योरी लगाई गई, नाम है goods and services tax. ये पूरे देश में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक एक ही रेट ऑफ टैक्स लगाया गया है। पहले क्या होता था, अलग अलग टैक्स होते थे, जिसे हम वैट के नाम से, एक्साइज ड्यूटी, एंटरटेनमेंट टैक्स, अलग अलग टैक्स होते थे, इनडायरेक्ट टैक्स, उन सबको जोड़ के बना दिया गया है क्या, एक टैक्स, नाम है G S T, goods and services tax. इसका मतलब हर एक वस्तु जो आप खरीद रहे हैं, हाँ हाँ हर एक वस्तु जो आप इवन चॉकलेट खा रहे हो, कैडबरीज, हाँ, या आप चिप्स खरीद रहे हो, जो लेस चिप्स खरीद रहे हो, सब पे लगा हुआ है ये जीएसटी। और ये जीएसटी कैसे लगता है, क्या इसके टाइप्स होते हैं, इसी पे ये पूरा न्यूमेरिकल हम करने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको समझाते हैं कि G S T, goods and services tax क्या होता है। तो मैंने बताया ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है जो गवर्नमेंट लगाती है, हाँ गवर्नमेंट लगाती है, और दोनों ही स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों ही इसको क्या करती हैं, इक्वली डिवाइड कर लेती हैं। और हमारे देश का कंसेप्ट समझेंगे जीएसटी का, तो आओ देखते हैं। जीएसटी ये बेसिकली दो टाइप में डिवाइडेड है। हाँ हाँ दो ब्रॉड हेडिंग में जीएसटी डिवाइडेड है। एक, अगर गुड्स का क्या हो, बाइंग एंड सेलिंग, जिसे हम ट्रांसफर या एक्सचेंज कहते हैं, अगर एक्सचेंज या ट्रांसफर विद इन स्टेट हुआ, अर्थात एक ही स्टेट के अंदर, हम हैं यूपी में, मैं हूं यूपी में, मैंने यूपी से ही गुड्स खरीदा, यूपी मतलब फॉर एग्जांपल मैं वाराणसी से हूं, फॉर एग्जांपल ये लाइव वीडियो आप वाराणसी से देख रहे हैं, ठीक है, मैंने आपको अपना एड्रेस भी बता दिया। तो वाराणसी से ये मैंने क्या किया, कोई चीज परचेज की और लखनऊ में बेच दी, आगरा में बेच दी, आप कानपुर में है तो कानपुर वालों को बेच दी, तो ये within the state buy sell हो गया कि नहीं हो गया? तो जो गुड्स का ट्रांसफर, खरीद और बेच दोनों विद इन the state होगा, तो वहां पे लगेगा S G S T, that is state G S T, और लगेगा सी जी एस टी। अच्छा कितना लगेगा? ओहो, इसके लिए टेंशन नहीं है लेनी आपको, क्योंकि जीएसटी काउंसिल नाम की एक गवर्नमेंट बॉडी है, वो डिसाइड करती है किस चीज के गुड पे कितना टैक्स लगेगा। बेसिकली जो एसेंशियल गुड्स होते हैं, जरूरत के गुड्स होते हैं, उस पे टैक्स का परसेंट कम है और लग्जरी के गुड्स पे टैक्स का परसेंट हाई है। हमारे देश में हाईएस्ट टैक्स है जीएसटी का अट्ठाईस परसेंट। तो अज्यूम करते हैं कि किसी चीज पे गुड्स का टैक्स लगना है टेन परसेंट, कितना? टेन परसेंट जीएसटी लगना है, तो फाइव परसेंट लगेगा एसजीएसटी में, फाइव परसेंट लगेगा सीजीएसटी में। क्या कहना चाहते हैं? दोनों का हिस्सा आधा आधा है। ये फाइव परसेंट स्टेट गवर्नमेंट के पास चला जाता है और ये फाइव परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है। दोनों को जोड़ दो तो बन जाता है G S T ten percent. Got it? तो G S T is total of state G S T as well as central G S T, दोनों इक्वल होता है, ये भी याद रखना है आपको। अगर परसेंट अठारह परसेंट है जीएसटी का तो नाइन परसेंट होगा स्टेट का, नाइन परसेंट होगा सेंट्रल गवर्नमेंट का। ये तो हो गया गुड्स अगर with in the state buy और सेल हो रहे हैं, within the state purchase sale हो रहा है। क्या जरूरी है ऐसा हो? नहीं। अब बनारस की साड़ी है, हो सकता है कर्नाटक वाले खरीदते हो, बनारसी सिल्क तो पूरे इंडिया में फेमस है। हाँ, हम यूपी से हैं, वाराणसी से हैं, वाराणसी का सिल्क क्लॉथ क्यों कर्नाटका में नहीं बिकता है? जरूर बिकता होगा। दिल्ली में नहीं बिकता है? जरूर बिकता होगा। तब अब ट्रांसफर क्या है? आउटसाइड the state है। जब ट्रांसफर अर्थात sale purchase outside the state होगा, विद इन the state नहीं होगा, तो दो नहीं लगेंगे, तब एक सिंगल लगेगा, लगेगा आई जी एस टी। आई यहां पर इंटीग्रेटेड वर्ड है, वैसे कई बार लोग इसको इंटर स्टेट बोल देते हैं, हालांकि ये इंटर स्टेट पे लगने वाले गुड्स पर टैक्स है, ठीक है। आई जी एस टी integrated GST लगेगा, एक सिंगल टैक्स लगेगा, दो बार टैक्स नहीं लगेगा। जैसे स्टेट का और सेंट्रल का दोनों का अलग अलग जीएसटी लग रहा था, नहीं, इसमें अगर टेन परसेंट लगना है तो एक बार में ही टेन परसेंट लग जाएगा। यह अलग बात है कि आईजीएसटी कलेक्ट करने का पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें से आधा हिस्सा क्या करेगी, खुद कलेक्ट करके उस स्टेट को दे देगी। Got it? तो स्टेट का हक नहीं मारा जाएगा, स्टेट को भी इस जीएसटी की कमाई का एक हिस्सा मिलना है, वो है हाफ। हाँ, अगर आप कहेंगे यूनियन टेरिटरी होगा तो सर क्या होगा, तो वो यूनियन टेरिटरी का टैक्स हो जाएगा। एप्लीकेशन रूल यही चलेगा, तब भी एक सिंगल टैक्स लगेगा। यूनियन टेरिटरी भी क्या होती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में ही काम करती है। Got it? तो यह है हमारे देश का जीएसटी। अब सर जीएसटी कैसे लगता है, किस पे लगता है? तो जीएसटी लगता है टैक्सेबल अमाउंट पे। क्या कीवर्ड है?
Taxable amount. ध्यान रखेंगे इस बात का, कैसे निकालेंगे टैक्सेबल अमाउंट, क्या होता है टैक्सेबल अमाउंट और कब लगता है जीएसटी। तो सबसे पहले हम लोग एक फिगर और देख लें, फिर आपको क्या करते हैं बता देते हैं जीएसटी कैसे लगता है। याद रखिएगा जीएसटी फर्म पे लगता है, हर सेलर पे, हर प्रोड्यूसर पे लगता है, और उसे क्या करना होता है, गुड्स खरीदने पे भी जीएसटी, गुड बेचने पे भी जीएसटी, दोनों। सही सुना आपने। अब परचेज करेंगे हम तो क्या होगा, परचेज करेंगे तो गुड्स आएगा। जब हम परचेज करते हैं, फर्म गुड्स परचेज करती है, कोई एक्सपेंसेस करती है, खर्चा करती है, कैरियर लग जाता है, कोरियर चार्जेस लग जाते हैं, इन सब पे लगता है इनपुट जीएसटी। ये जीएसटी दोनों जोड़ के है, याद रखिएगा, ये सीजीएसटी और एसजीएसटी को जोड़ करके है। या सिंपली अगर इंटरस्टेट का केस है, अर्थात गुड्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट का केस है, तो आईजीएसटी है ये, ठीक है। इनपुट, इनपुट कब लगता है? आप जब परचेस करते हैं, गुड्स खरीदते हैं, या गुड्स पे जो खर्चे होते हैं, जैसे कोरियर चार्जेस लग जाता है। अब आपने गाड़ी खरीदी है, इंश्योरेंस प्रीमियम लगेगा कि नहीं लगेगा? तो इंश्योरेंस प्रीमियम एक एक्सपेंस है कि नहीं है? लगेगा जीएसटी। इंश्योरेंस प्रीमियम पे भी, एक्सपेंस पे भी लगता है। क्लियर? पर आप खरीदते हैं तो कौन सा लगता है? इनपुट लगता है। अच्छा, ऐसा लॉजिक सोच सकते हो, इनपुट क्यों लग रहा है? इनपुट मतलब खरीदते समय गुड्स क्या हो रहा होता है? आ रहा होता है, करेक्ट, इसीलिए लगता है इनपुट। इशारे से समझ जाते हो। नेक्स्ट, दूसरा इसका उल्टा होने वाला है, यह है सेल करना। सेल करना या कोई इनकम रिसीव करना। आपने कोई सेल करने पे कुछ कमाई कर ली तो उस पर लगने वाला है आउटपुट जीएसटी। दोनों में याद रखिएगा, जैसे ही जीएसटी वर्ड आ रहा है तो इसके अंदर हर तरह का जीएसटी इंक्लूडेड है। सीजीएसटी भी है तो एसजीएसटी भी है। It includes total. हाँ, जब भी हम जीएसटी की बात करते हैं तो हम टोटल जीएसटी की बात करते हैं, सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों की बात करते हैं। Got it? तो अब क्वेश्चन आता है, ये बेचने पे लगता है आउटपुट, क्योंकि बेचने पे क्या हो रहा है, फर्म के बाहर गुड्स जा रहा है। ऐसे भी याद कर सकते हो भाई, जब सेल करती है फर्म तो क्या होता है, गुड्स बाहर जाता है। ये वाला जीएसटी ध्यान से देखिएगा, ये वाला जीएसटी जो सेल कर रही है वो फर्म के लिए क्या है, एक तरह से लायबिलिटी है। लायबिलिटी मतलब होता है यह पैसा फर्म का नहीं है, यह पैसा सरकार का है। कलेक्ट जरूर फर्म कर रही है आपसे, पर वह रख नहीं सकती इस पैसे को, यह पैसा उसको गवर्नमेंट को देना होता है। जबकि यह पैसा जो जीएसटी फर्म ने पे किया था खरीदते समय, ये उसके लिए क्या है, एक तरह का असेट है।
ठीक है, क्या मतलब बताना चाहते हैं? मैं हूं फर्म, मैंने मैं अपने आप को कह रहा हूं मैं हूं फर्म। हां चलो एग्जाम्पल देते हैं, तरुण ट्रेडर्स। अरे भाई नाम तो अपना ही लिखना पड़ेगा ना जब मैं हूं फर्म। तो तरुण ट्रेडर्स ने क्या किया, आओ देखते हैं, मेरे एग्जाम्पल से पक्का समझ जाओगे। ठीक है, तरुण ट्रेडर्स ने क्या किया, परचेज किया। भाई हम खरीदेंगे तभी तो बेचेंगे, तो मैंने परचेज किया गुड्स, अज्यूम करते हैं दस हजार का। ध्यान दीजिएगा फॉर्मूला इससे क्रिएट हो जाएगा, फॉर्मूला क्रिएट कर दूंगा तो ये फॉर्मूला बार बार लगाना होगा, ये फॉर्मूला आपको बहुत समझ में आ जाएगा, सिंपल समझ में आ जाएगा। तो मैंने गुड्स परचेज किया, मैं हूं ट्रेडर, मैंने बता दिया तरुण ट्रेडर्स परचेजेस गुड्स, कितने का है, दस हजार का गुड्स है, और इस पे जीएसटी जीएसटी है टेन परसेंट। अब जीएसटी बोल दिया तो इसका मतलब जरूर से इसके अंदर क्या है, दोनों इंक्लूडेड है। दोनों कौन सा, आ, स्टेट का जीएसटी भी, that is S G S T and central government का, कितना होगा दोनों, टेन परसेंट का जीएसटी है तो फाइव फाइव, ठीक है, फाइव फाइव। तो जीएसटी है टेन परसेंट, मैंने परचेज कर लिया और सेल भी कर दिया, sell it within state, अपने ही स्टेट के अंदर उसको बेच दिया। यूपी में था, मैं यूपी में ही हूं, यूपी में बेच दिया, पर बेचा कितने का, let's assume for rupees fifteen thousand. Clear? अरे बड़ा आसान है भाई, कुछ तो है ही नहीं। खरीदा कितने का, दस हजार का, बेचा कितने का, पंद्रह हजार का। जीएसटी का रेट कितना है हमारे स्टेट में, दस परसेंट है। तो यही तो मुझे कहना है कि जब आपको मालूम चल गया है, मैं कुछ कॉलम से समझाना चाहूंगा आपको, जब आपको मालूम चल गया है कि क्या हो रहा है, परचेज कर रहे हैं, लिख दो परचेज, और कितने का परचेज कर रहे हैं, दस हजार का, और दो जीएसटी लगना है, ठीक है, एक सीजीएसटी एक और एसजीएसटी। अगर सेपरेटली आपसे पूछेगा कि दोनों का जीएसटी कितना है तो आप बड़े आराम से बता देंगे, पर मैं नहीं पूछ रहा हूं आपसे, मैं बस पूछ रहा हूं जीएसटी कितना है, टेन परसेंट, तो टेन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड। कितना लगाया मैंने G S T, ten percent, simple ten percent किसका, टैक्सेबल अमाउंट का। तो मुझे जीएसटी कितना देना पड़ेगा, एक हजार रुपया। जब मैं खरीदूंगा तो मुझे गुड्स कितने का पड़ेगा, ये रहा इलेवन थाउजेंड का। ठीक है, सिंपल है, मुझे गुड्स कितने का पड़ा, इलेवन थाउजेंड का। अच्छा, ये वाला जीएसटी जो मैंने जब मैंने खरीदा तो मुझे क्या करना पड़ा, ये जीएसटी मेरे लिए क्या है, इनपुट है। हाँ, ये मेरे लिए इनपुट जीएसटी है। तो इनपुट जीएसटी लिख दूं यहां पर, इनपुट G S T, ध्यान से देखिएगा, इनपुट का आई कैपिटल कर दिया और जीएसटी स्मॉल कर दिया, कितने का? वन थाउजेंड का। सिमिलरली मैंने गुड्स को सेल किया, सेल कितने में किया? Fifteen thousand. हाँ, मैथ्स मच्छर है और मच्छर के लिए क्या करना पड़ता है? थोड़ा हाथ मारना पड़ता है मच्छर को, है ना। और उसके लिए आपको भी क्या करना पड़ेगा, नोटबुक और पेन लेके बैठनी पड़ेगी, क्योंकि मैथ्स अगर आप सोचोगे कि मैं ओरली कर लूंगा और देख लूंगा सर का, और सर तो इतना बढ़िया समझाते हैं, समझ में भी आ जाएगा, बट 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 क्या हो जाएगा? Yes, you will be really yes in trouble जब आप रियल में करने लगोगे। इसीलिए जब मेरा सेशन चले साथ में और स्पेशली मैथ्स का चले तो प्लीज नोटबुक नहीं, साथ में पेन भी और साथ में पूरे मन के साथ इसको लगाना भी पड़ेगा। हो सकता है आप लाइव अभी ना देख रहे हो, मैं मान सकता हूं, बट जब भी करोगे वीडियो उसको ऑन करोगे और जब भी देखोगे तो साथ में पेन लेके बैठना, नोटबुक लेके बैठना और साथ में लगाना। I promise you after the session, इस सेशन के खत्म होने के बाद जीएसटी अगर नहीं आ गया तो प्लीज मुझे जरूर से पर्सनल डीएम करना, मैं तुम्हें सपोर्टिव यस सपोर्टिव लेसन भी जरूर बताऊंगा, अलग से दूंगा क्लास। चलो इतना तो वादा कर ही सकता हूं। तो जीएसटी कितना है? Ten percent. अब फिफ्टीन थाउजेंड पे जीएसटी मुझे कलेक्ट करना है, ठीक है। अब जब हम कलेक्ट करेंगे फिफ्टीन थाउजेंड पे तो जीएसटी कितना कलेक्ट करेंगे? Fifteen hundred. इसका मतलब जब हम गुड्स बेचेंगे तो कितने में बेचेंगे? फिफ्टीन थाउजेंड में नहीं बेचेंगे, fifteen thousand plus fifteen hundred that is sixteen thousand five hundred. ध्यान दिया आपने? अब मेरा आउटपुट जीएसटी कितना है, ध्यान से देखिएगा, आउटपुट जीएसटी मेरा फिफ्टीन हंड्रेड है, क्योंकि आउटपुट जीएसटी मैंने क्या किया, गुड्स बेचा, उस पर लगा। अब क्वेश्चन क्या है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है what is the G S T payable, क्या जीएसटी पेबल, तो यहां कहीं तो जीएसटी पेबल ही नहीं है। तो जीएसटी पेबल मतलब मैं हूं शॉपकीपर, मैं हूं ये ट्रेडर, मुझे जीएसटी देना पड़ेगा, और मुझे जब जीएसटी देना पड़ेगा तो इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है, फॉर्मूला स्क्रीन पर लिखने जा रहा हूं। फॉर्मूला है फॉर्मूला है जीएसटी पेबल, अर्थात जो जीएसटी मुझे देना है, एक एक फर्म को देना है, एक शॉपकीपर को देना है, will be output G S T minus input G S T, क्योंकि आउटपुट वो है जो फर्म ने कलेक्ट किया है, ठीक है। ये वाला जीएसटी जो है, ये वाला फिफ्टीन हंड्रेड वाला, वो फर्म ने कलेक्ट किया है, ठीक है। ये जीएसटी फर्म ने कलेक्ट कर लिया है। क्या ये फर्म उस जीएसटी की मालिक है? क्या ये जीएसटी फर्म का है? क्या ये वाला जीएसटी फर्म का है? जवाब है नहीं, ये जीएसटी सरकार का है और ultimately it has to be return to yes. और ये वाला जो जीएसटी दिख रहा है, ये वाला जीएसटी फर्म ने पे किया था, समझ गए ना। तो फर्म ने जीएसटी सरकार को पहले ही कितना दे दिया है, ऑलरेडी कितना दे दिया है, एक हजार। और अभी उसने कस्टमर से, मैं मैं हूं कस्ट, मैं हूं तरुण ट्रेडर्स, याद है ना मैंने बताया था, और मैंने कितना कलेक्ट किया अपने कस्टमर से, पंद्रह सौ। तो मुझे अभी भी सरकार को अगर पांच सौ और दे दूंगा तो मेरा हिसाब खत्म हो जाएगा। मुझे हर पल हर बार क्या करना पड़ेगा, जो जीएसटी मेरे पास आया है वह पूरा टोटल अमाउंट सरकार को ही देना है। तो मेरे पास जीएसटी कितना आ गया है, मेरे पास पंद्रह सौ आ गया है, मैं इसको अपने पास नहीं रख सकता हूं, मुझे सरकार को पंद्रह सौ देना है, ठीक है। और पंद्रह सौ में से मैं सरकार को याद दिला रहा हूं, ये देखिए मेरे पास जीएसटी जमा है, मैंने खरीदते समय जीएसटी एक हजार पे किया था, तो वही दिखा रहा है। तो बचा कितना, अगर मैंने पंद्रह सौ कलेक्ट कर लिया, जो कि मेरे ऊपर क्या है, गवर्नमेंट का पैसा जमा है, उसमें से जितना मैंने पे कर दिया एक हजार कटा लेंगे, अभी भी पांच सौ रुपया बैलेंस बच रहा है, ये मैं क्या करूंगा, सरकार को पे कर दूंगा। This is what is called as G S T payable. क्या कहते हैं इसको, जीएसटी पेबल। फॉर्मूला बन गया जीएसटी पेबल का, है ना। एक आम बिजनेस से मैंने क्या कर दिया, आपके लिए फॉर्मूला क्रिएट कर दिया। जीएसटी पेबल वो अमाउंट है जीएसटी का जो इस फर्म को, यस मुझे, मैं हूं फर्म, है ना, मैंने तो अपने आप को बोला ही मैं हूं, और मुझे क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। फॉर्मूला भी बन गया जीएसटी पेबल का। अब क्या होगा, इसका रिवर्स हो जाए तो, रिवर्स भी तो हो सकता है, हो सकता है मेरा इनपुट जीएसटी ही ज्यादा आ जाए तो, ये हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, तो निकलेगा जीएसटी क्रेडिट। क्या निकलेगा, जीएसटी क्रेडिट। जीएसटी क्रेडिट ये बताता है कि मैंने अभी सरकार को ऑलरेडी ज्यादा जीएसटी पे कर रखा है और मुझे जो जीएसटी कलेक्ट भी हुआ है, मैंने जो कस्टमर से जीएसटी लिया भी है वो कम है, ठीक है। तो मुझे अभी सरकार को जीएसटी पेमेंट नहीं करना है। कलेक्ट जरूर कर लिया है मैंने लोगों से, अपने कस्टमर से, पर मैं पेमेंट नहीं करूंगा, ठीक है। ये कब आएगा, जीएसटी क्रेडिट कब आएगा, जब आपका इनपुट जीएसटी क्या होगा, ज्यादा होगा आउटपुट से, इसका ठीक रिवर्स होगा। इस केस में आप जीएसटी सरकार को नहीं दोगे। तो करेंगे क्या सर, जीएसटी देंगे नहीं ये तो बात ठीक है, करेंगे क्या क्या इस पैसे का, करेंगे ये इस पैसे का कि ये पैसा जो जीएसटी क्रेडिट है ये हम अपने पास होल्ड किए रखे रहेंगे, हम मतलब फर्म अपने पास होल्ड किए रखी रहेगी, और जब तक क्या होगा, जीएसटी की आउटपुट की वैल्यू इसके बराबर तक नहीं आएगी तब तक पैसा अपना एडजस्ट करते रहेंगे। क्या करेंगे, फर्म एडजस्ट करती रहेगी, और जिस दिन क्या हो जाएगा, आउटपुट ज्यादा हो जाएगा, जितना ज्यादा होगा हमारे इनपुट से पेमेंट कर देंगे, वरना बैठे रहेंगे। क्लियर है जीएसटी क्रेडिट, समझ गए? आइए अब कुछ एग्जाम्पल हमने जो न्यूमेरिकल आपके लिए डेवलप किए हैं, आइए उसके साथ शुरू करते हैं।
तो बेसिक फंडा क्लियर है, जीएसटी दो पार्ट में डिवाइडेड है, विद इन the state होगा तो आपको दो बार जीएसटी निकालना पड़ता है, S G S T C G S T। Specifically पूछेगा S G S T C G S T तो ही निकालिएगा, वरना आप एक ही बार में दोनों को कैलकुलेट कर दीजिएगा, क्योंकि दोनों हमेशा इक्वल होते हैं। S G S T, state G S T, C G S T, central government का जीएसटी, दोनों ही क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। और अगर goods with in the state ना हो, बियॉन्ड the state हो, तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बाइंग एंड सेलिंग चल रही हो तो तो आपको लगाना पड़ेगा आईजीएसटी इंटीग्रेटेड, जो कि एक ही बार में निकल जाता है, इसके डिवीजन नहीं होते हैं। ठीक, बस इतना ध्यान देना है आपको कि रूल में यह ध्यान देना है कि आप खरीद रहे हैं, परचेज कर रहे हैं। देखिए आप परचेज कर रहे हैं तो आपको परचेज करते समय थोड़ा ध्यान देना है। ध्यान यही देना है कि ये वाला जीएसटी आप पे कर देते हो सरकार को, ये वाला जीएसटी जो होता है ये हम पे करते हैं। फर्म की नजर से मैं कह रहा हूं, ये फर्म क्या करती है, खरीदते समय पे करती है, कंज्यूमर की नजर से नहीं कह रहे हैं, आम आदमी की नजर से नहीं कह रहे हैं। ठीक है, और जब फर्म क्या करती है, जब फर्म बेच देती है तो तो जीएसटी क्या कर लेती है, कलेक्ट कर लेती है। कलर थोड़ा सा हल्का कर दूं, हाँ कलर यहां पे कर देता हूं, नहीं इसका कलर ही सही रहेगा। तो क्या करती है फर्म, कलेक्ट कर लेती है। ध्यान दीजिएगा, कलेक्ट वाले को ही क्या कहते हैं, आउटपुट। याद रखिएगा ये जीएसटी आपका पैसा, फर्म का पैसा नहीं होता है। फर्म को क्या करना होता है या सरकार को देना होता है, बस इसी के नाम से बढ़ा जाता है जीएसटी पेबल। क्लियर? चलो, हाँ लेमैन की नजर से बात करें, तुम्हारे मेरी नजर से बात करें, भैया हम लोग तो फर्म नहीं है अगर आम आदमी की नजर से बात करेंगे, तुम और मैं अगर आम नजर की नजर से देखें, फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से न देखें, हम तो जो गुड्स खरीद के आते हैं उसमें जीएसटी जुड़ा आता है, बस चुपचाप पैसा दुकानदार को दे आते हैं, सामान खरीद के आते हैं। ज्यादातर ऐसा ही होता है, अलग से कैलकुलेशन नहीं होता है। हाँ भाई, तुमने अगर कोई चिप्स खरीदा, चिप्स का पैकेट खरीदा, या कोई कोई आ, कोई कोई चॉकलेट खरीद लिया भाई, तो उसमें क्या है, पैसा जुड़ा हुआ है, आपको अलग से कैलकुलेट नहीं करना है। दुकानदार ने कहा भैया पचास रुपए दे दो चॉकलेट का, तुमने पचास रुपए दिया, उसमें ऑलरेडी एडेड है। ठीक है, आइए हम लोग कुछ क्या करेंगे, अच्छा एक फॉर्मूले और दिखा देता हूं, उसके बाद तब आपको आगे न्यूमेरिकल ले चलता हूं। एक फॉर्मूला और दिखा देता हूं। यस, फॉर्मूला ये तब लगेगा, हाँ ये फॉर्मूला तब लगेगा जब आपको टैक्सेबल अमाउंट नहीं मालूम होगा। आप जब बाजार में जा रहे हैं, हाँ एक एग्जांपल और समझ लेते हैं। आप बाजार में जा रहे हैं तो कई बार क्या होता है, उसमें टैग प्राइस लगी होती है। क्या चीज? Tag price. कई बार उसको बोलते हैं एक्स शोरूम प्राइस। गाड़ियां खरीदते हैं तो ये आता है एक्स शोरूम प्राइस। अरे स्टिकर लगा होता है इस चीज का भाई कि इतनी दाम में है। या इसको बोलते हैं मार्क प्राइस।
नाम जरूर सुना होगा, मार्क प्राइस तो नाम जरूर सुना होगा, मार्क प्राइस। तो ये प्राइस यूजुअली क्या होता है, सेलिंग प्राइस नहीं होती है। क्या चीज? ये प्राइस का तो टैग लगा होता है, स्टिकर चिपका होता है, ठीक है। एक एग्जांपल से करें, आओ चलो करते हैं। आ, बाटा के शोरूम में तुम गए, हाँ अक्सर देखोगे लिखा होता है फ्लैट फिफ्टी परसेंट ऑफ, आजकल तो मॉनसून सेल चल रही है, ठीक है। चलो एग्जांपल इसी से करते हैं। तो तुम बाटा के शोरूम में गए, ध्यान देना तुम्हारे लिए, ठीक है। बाटा के शोरूम में गए तुम, लिखा हुआ है क्या, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट, मजा आ गया, हम्म फिफ्टी परसेंट, और मार्क प्राइस लिखी हुई है। Let's assume आपको जो शूज पसंद आ रहा है उसमें वन थाउजेंड। तो मार्क प्राइस क्या बताता है? मार्क प्राइस वो प्राइस बताता है जितने का उस पर स्टिकर लगा हुआ है या मार्क लगा हुआ है, निशान लगा हुआ है। तो जीएसटी कभी भी मार्क प्राइस पे नहीं लगता है, ठीक है। जीएसटी ध्यान से देखिएगा कितना परसेंट है गवर्नमेंट का GST, ten percent for example है मेरा। तो आपको मार्क प्राइस पे जीएसटी इसलिए नहीं देना है क्योंकि ये टैक्सेबल अमाउंट नहीं है। अगर इसी दाम पे बिकता गुड्स, मार्क प्राइस के एक हजार का मार्क प्राइस है और एक ही हजार में दुकानदार बेच रहा है, कोई डिस्काउंट नहीं है, तो यही आपका टैक्सेबल प्राइस है, यही अक्सर टैक्सेबल अमाउंट है। टैक्सेबल अमाउंट मतलब जिसपे टैक्स कैलकुलेट होगा, मतलब जीएसटी जिसपे निकालोगे। कब होगा? जब डिस्काउंट नहीं होगा। तो मेरे केस में तो डिस्काउंट है, तो आप कैसे निकालोगे टैक्सेबल अमाउंट? फॉर्मूला दे दे रहा हूं आपको। टैक्सेबल अमाउंट निकालने के लिए टैक्सेबल अमाउंट वो अमाउंट होता है जिस पर जीएसटी लगना है। ध्यान दीजिएगा, डिस्काउंट हो जाने की वजह से टैक्सेबल अमाउंट कम हो जाता है। हाँ, आप कहोगे सर आंसर फाइव हंड्रेड इतना मेहनत क्यों कर रहे हैं, पर अगर परसेंटेज बहुत सारे होते तो क्या होता, तभी के लिए मैं बता रहा हूं। तो फॉर्मूला क्या लगाएंगे आप? आप लगाएंगे मार्क प्राइस, हाँ मध्य प्रदेश नहीं, मार्क प्राइस। चलो mark price into hundred minus discount percent upon hundred, ठीक। अगर आप कहेंगे सर एक डिस्काउंट नहीं है, दो डिस्काउंट है, पहला डिस्काउंट फिफ्टी परसेंट का है, ये रहा डिस्काउंट वन, दूसरा डिस्काउंट टेन परसेंट का और है, ये रहा डिस्काउंट टू। अब क्या करेंगे सर? तो इसको आगे बढ़ा देंगे, आगे बढ़ा देंगे, हंड्रेड माइनस सेकेंड डिस्काउंट का परसेंट अपॉन हंड्रेड। तीसरा भी है क्या? हाँ, आगे बढ़ जाओ, एक स्टेप और बढ़ जाओ, तीन डिस्काउंट है, सक्सेसिव डिस्काउंट्स है, तो ऐसा बढ़ता जाएगा, ठीक है। एक सिंगल फॉर्मूले से आप टैक्सेबल अमाउंट निकाल सकते हो। फॉर्मूला याद रहेगा? फॉर्मूला याद रहेगा? हम्म, इसकी जरूरत पड़ने वाली है, मैं बता दे रहा हूं, you will need it, आपको इसकी जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि टैक्सेबल अमाउंट आपको नहीं मालूम होगा तो आप जीएसटी लगा नहीं पाओगे, क्योंकि जीएसटी लगना है इस टैक्सेबल अमाउंट पे। आइए, हमारे पास तो दो डिस्काउंट है, मेरे एग्जांपल मैंने एक था पहले फिफ्टी था, मैंने आपको समझाने के लिए एक डिस्काउंट और बढ़ा दिया। आओ इसी को सॉल्व करते हैं, करें सॉल्व। आओ, टैक्सेबल अमाउंट निकालना है हमें। हमारा मार्क प्राइस है कितना, मैंने सिंपल लिया था मार्क प्राइस, कहां था मार्क प्राइस, ये रहा। हमारा मार्क प्राइस है one thousand, so mark price one thousand, hundred minus discount, that means hundred minus fifty upon hundred, ठीक है। Second hundred minus ten upon hundred, यही है फॉर्मूला, दो बार लग गया, सॉल्व कर दीजिए आप, आपका आएगा one thousand into fifty upon hundred और इसका आ जाएगा इंटू नाइंटी अपॉन हंड्रेड। क्या कहते हैं, सिंपल है, बहुत सिंपल है। आइए सिंप्लीफाई कर देता हूं। आपका आंसर आ गया फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो फोर हंड्रेड फिफ्टी क्या है आपका, आपका टैक्सेबल अमाउंट है। अब अगर आप कस्टमर है, यस तुम गए हो अगर इस बाटा वाले शोरूम में गए थे ना तुम, और तुम्हें ये शूज पसंद आया था एक हजार रुपए वाला, तो तुम्हें कितना प्राइस देना पड़ेगा? क्या चार सौ पचास देके चले आओगे बाटा को? नहीं नहीं नहीं, बाटा वाला तुम्हें जाने नहीं देगा। कहेगा भैया ये तो साढ़े चार सौ का तो जूता है ही, साढ़े चार सौ के जूते के साथ जीएसटी भी तो दीजिए आप, समझ गए ना। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, जीएसटी कैलकुलेट करना पड़ेगा। किस अमाउंट पे निकालते हैं जीएसटी? इस टैक्सेबल अमाउंट पे निकालते हैं। सो जीएसटी, जीएसटी will be कितना परसेंट मैंने बताया, जीएसटी कितना दिया है एग्जांपल में मैंने, टेन परसेंट। क्वेश्चन में दिया रहेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जीएसटी का परसेंट is always given. तो जीएसटी is ten percent, चार सौ पचास का टेन परसेंट कितना आ गया, फोर्टी फाइव रुपीज। तो आपको चार सौ पचास नहीं देना है, total amount payable by customer कितना है, कस्टमर हो आप तो चार सौ पचास तो दोगे ही दोगे क्योंकि उतने का तो शूज है, प्लस उस पे फोर्टी फाइव रुपीज जीएसटी लग जाएगा। सो फाइनली कितना दोगे, फोर हंड्रेड नाइंटी फाइव। क्या कहते हैं, समझ में आ गया है पक्का? चलो अब आपको ले चलते हैं वापस, क्वेश्चन कैसे तरह के आते हैं, किस तरह का क्वेश्चन है आपकी बुक्स में। हाँ, आपने अगर यूज की हुई है एस चांद की बुक आप यूज कर रहे हैं तो मैं क्वेश्चंस कोशिश करूंगा उससे ही आपके दूं। चलिए कॉमन बुक है, आइए ये रहा स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आता हुआ। देखिए इसमें कैलकुलेट अलग से सेपरेटली करना है। इस क्वेश्चन में सेपरेटली कह रहा है शो करने के लिए, show C G S T S G S T, है ना, एस जी एस टी, और क्या शो करना है, जीएसटी पेबल, ये शो करना है इस क्वेश्चन में, क्लियरली कह रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, तब आपको इसके लिए एक टेबल बना देना चाहिए, थोड़ा इजी हो जाता है टेबल बनाने से। हाँ, कोई table is not hard and fast, कोई ऐसा कंपल्सरी नहीं है कि आप टेबल बनाएंगे ही बनाएंगे। टेबल कुछ इस तरह से बनाएंगे, आप पहले लिख दीजिए पर्टिकुलर्स, ठीक है, आगे लिख दीजिए अमाउंट, उसके बाद बना दीजिए C G S T, बाद में बना दीजिए S G S T, दोनों सेम होता है, आप ये जानते हैं। और यहां पे टोटल टोटल G S T बना सकते हैं। चलिए एक एक करके क्या करते हैं, एग्जाम्पल के साथ सॉल्व करना शुरू करते हैं। अगर आप ध्यान देंगे तो आपको यह ध्यान देना है कि जब आप बेच रहे हैं और क्वेश्चन में लिखा है clearly with in the state बेच रहे हैं, तो विद इन the state बेच रहे हैं तो आपको लगेगा आउटपुट। याद रखिएगा ये सारा कैलकुलेशन जीएसटी के लिए मैं दिखा रहा हूं। स्पेसिफिकली आपसे कहेगा क्या, what will be asked in the question, show G S T, C G S T, G S T payable, तो आप ये बना सकते हैं। कोई कंपलसरी नहीं है कि आप ऐसा ही टेबल बनाएं, बट टेबल से क्या हो जाएगा, आपको क्लियरली विजिबल हो जाएगा। तो आउटपुट जीएसटी आप पहले निकाल रहे हैं क्योंकि सेल्स दिया हुआ है, सेल पे या आपकी इनकम पे क्या लगता है, आउटपुट जीएसटी लगता है। सेल का अमाउंट कितना है, सेल का अमाउंट है वन लाख रुपीस का। ध्यान दीजिए सेल का अमाउंट वन लाख रुपीस का है। जीएसटी का परसेंट कितना बता रहा है, एटीन है, और एटीन परसेंट है तो उसका मतलब नाइन परसेंट आपका लगेगा, नाइन परसेंट सेंट्रल में लगेगा और नाइन परसेंट स्टेट पे लगेगा। So nine percent of one lakh कितना हो जाएगा, सिंपली नाइन थाउजेंड। सिमिलरली यहां भी नाइन परसेंट कितना हो जाएगा, नाइन थाउजेंड, वन लाख का नाइन परसेंट। सो आपके पास टोटल जीएसटी कितना आ गया, eighteen thousand, nine nine eighteen. पर यह कौन सा जीएसटी है, यह है आपके लिए जीएसटी पेबल। ठीक है, जीएसटी पेबल आ गया। अब अगला जीएसटी किस पे निकालोगे आप, परचेज पे। और क्योंकि परचेज पे जीएसटी निकालोगे तो वो कैसा जीएसटी होगा, परचेज पे जीएसटी आपका इनपुट होगा। मैंने पहले ही बताया, फर्म की नजर से अगर सोचेंगे तब आपको ये बात समझ में आएगी, कंज्यूमर की नजर के मत सोचना है। ठीक है, किसकी नजर सोचना है ये कि तुम फर्म हो, ये फर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से बन रहा है। क्योंकि ऐसा कंज्यूमर हम जब जाएंगे ना तो इनपुट आउटपुट ये सब जवाल भवाल नहीं होने वाला है। फिर से <laughs> फिर से बताता हूं, अगर मैं और आप कोई सामान खरीदने जाते हैं, हाँ कोई भी, मम्मी ने बोला जाओ बेटा मैगी ले आओ, तुम गए, बारह रुपए का एक छोटा पैकेट मैगी का आता है, तो कभी दुकानदार से तुमने पूछा है भैया इसके अंदर जीएसटी कितना है, इसमें आपकी आपका जीएसटी पेबल कितना है? अरे क्यों बवाल करते हैं, बारह रुपए देते हैं जी, सामान लेके चले आते हैं, मतलब उस बारह रुपए के अंदर जीएसटी इंक्लूडेड है। तो हम लोग जब अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कैलकुलेट करेंगे, कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से कैलकुलेट करेंगे, तो ये सब नहीं कैलकुलेट करना है। ठीक है, पर क्योंकि ये फर्म खरीद भी रही है, बेच भी रही है, ये फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, तो आपको पूरा वर्किंग दिखाना पड़ेगा। समझ गया ना ये क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि ये फर्म खरीद भी रही है, बेच भी रही है। आप खरीदोगे तो क्या बेचोगे क्या?
मैं और तुम जब खरीदने जाते हैं बाजार में तो क्या बेचते हैं क्या? नहीं, कंज्यूम कर लेते हैं। तो हमको तो जीएसटी का वो ना पेबल ना क्रेडिट, ऐसा कोई झमेला ही नहीं है। हमको तो प्राइस पे करना है, बस खत्म, है कि नहीं है? हम जब भी प्राइस पे करते हैं तो इंक्लूडिंग जीएसटी पे करते हैं। तुम और मैं जब भी जाते हैं, यस एज अ कंज्यूमर, मैं या तुम जो वहां बैठे हो, यस जब भी सामान खरीदने जाते हो एज अ कंज्यूमर खरीदते हो और पूरा प्राइस पे कर देते हो इंक्लूडिंग जीएसटी, उसमें टैक्सेबल अमाउंट प्लस जीएसटी ये जोड़कर हम दुकानदार को दे देते हैं। यस मैं और तुम। पर यहां पे फर्म पे नजर से करना है क्योंकि इसमें बाय और सेल दोनों लिखा है, खरीदना बेचना दोनों लिखा है। खरीदने पे क्या लगता है? इनपुट। अगेन इनपुट कितने का है, खरीदा कितने का है फर्म ने, खरीदा फर्म ने अस्सी हजार का है, देख लीजिए परचेज कितने का किया, अस्सी हजार का, और दोनों भी क्या लिखा है, वो भी कहां पर खरीदा है, विद इन the state है। तो विद इन the state है, इसीलिए क्या लगेगा, जैसे ही विद इन the state आ जाए तो आपको क्या करना है, सी और एस जीएसटी लगाना है। और अब इस पे लगना है नाइन परसेंट, एट नाइन जा एट नाइन जा seventy two, seven thousand two hundred. और अगेन सिमिलर होता है, मैंने हमेशा बताया है, C G S T S G S T लिख दे रहा हूं यहां पे आपके लिए, C G S T plus S G S T is always equal to G S T, दोनों जुड़ जाएगा तो जीएसटी बन जाएगा। ठीक है, चाहे वो परसेंट की बात करें चाहे अमाउंट की बात करें, परसेंट के हिसाब से भी लिखेंगे, मैं लिख दे रहा हूं तो भी तो भी मैं कह रहा हूं, और अमाउंट के हिसाब से भी लिखूंगा तो भी ठीक है। तो हमारे केस में आ, आ, एक जीरो एक्स्ट्रा हो गया यहां पर, हमारे केस में यहां पर यही होने वाला है। ठीक है, हमारे केस में यहां पर fourteen thousand four hundred G S T क्या हो गया है, इनपुट आ गया है। अब आपको निकालना है जीएसटी पेबल, डायरेक्टली भी आप माइनस कर सकते हैं इन दोनों में से, तो भी आपका आंसर आ जाएगा। जीएसटी पेबल कितना आ जाएगा, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, क्योंकि आउटपुट माइनस इनपुट है फॉर्मूला जीएसटी पेबल का, आउटपुट है एटीन थाउजेंड, इनपुट है फोर्टीन थाउजेंड। और यहां से भी कर सकते हैं आप, ठीक है ना, यहां से भी कर सकते हैं। देखिए यहां पर आपके पास बच रहा है एटीन हंड्रेड, ये रहा, यहां भी बच रहा है एटीन हंड्रेड। आउटपुट ज्यादा है इसीलिए आप लिखेंगे जीएसटी पेबल। ध्यान दीजिएगा, ये शॉपकीपर को, इस शॉपकीपर को क्या करना पड़ेगा, जीएसटी अभी थर्टी सिक्स हंड्रेड और देना है। अच्छा, थर्टी सिक्स हंड्रेड क्यों देना है, मैंने बताया, साबित किया कि इस शॉपकीपर ने fourteen thousand fourteen thousand four hundred, ये रहा फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड जो है, ये वाला जो जीएसटी है शॉपकीपर ने ऑलरेडी खरीदते समय दे दिया था, पर जीएसटी उसको देना कितना है, अठारह हजार, तो तीन हजार छह सौ और बचा, वो जीएसटी सरकार को देगा देगा, इसीलिए पेबल। क्लियर है? आगे बढ़े, चलो आप कह रहे हो तो आगे बढ़ जाते हैं अब। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास स्क्रीन पे ये रहा, थोड़ा सा चेंज कर दिया है, थोड़ा सा चेंज कर दिया है क्वेश्चन में, हाँ लग रहा है एक जीरो का अंतर है जी, हाँ क्वेश्चन में एक जीरो कम या ज़्यादा हो गया है, कोई फर्क नहीं पड़ता, हम लोग उसको बैलेंस कर लेंगे। आओ देखते हैं हमारे इस क्वेश्चन में इसको ले लेते हैं सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, हटा दिया जीरो मैंने। चलो इस बार क्या दिख रहा है, इस बार भी आपको क्या करना है, कह रहा है क्लियरली क्या करो, शो करो। क्या शो करना है, C G S T, S G S T and G S T payable, G S T payable या क्रेडिट, ये आपको शो करने के लिए कह रहा है। क्वेश्चन में ये क्लियरली कहेगा जीएसटी पेबल है कि क्रेडिट है, ठीक। तो आपने क्या करना है, देखिए परचेज सेल दोनों दिया हुआ है, तो परचेज सेल दिया है तो आप कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचेंगे, ठीक है, कंज्यूमर के पॉइंट फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू सोचेंगे, क्योंकि फर्म खरीदती और बेचती दोनों है। एक कंज्यूमर खरीदता बेचता नहीं है, एक कंज्यूमर सिर्फ खरीदता है, ठीक है, और वो क्या करता है, प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी देता है। क्लियर है? कंज्यूमर जब भी देगा तो उसका नाम होगा प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। पहला कॉलम ले लेते हैं पर्टिकुलर्स के लिए ताकि हम नोट कर पाए क्या चीज कर रहे हैं। दूसरा कॉलम दे देंगे अमाउंट के लिए। तीसरा कॉलम आपको बताया था सीजीएसटी, अगला column S G S T and last में क्या हो जाएगा, टोटल जीएसटी या टोटल ऑफ जीएसटी, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। चलिए आपको फटाफट क्वेश्चन पुट करते हैं और दिखाते हैं क्या आंसर होने वाला है आपके पास। सबसे पहले आपके पास सेल्स दिया हुआ है, तो सेल्स पे आप क्या लगाते हो, सेल करने पे क्या लगता है, इनकम कमाने पे क्या लगता है, आउटपुट। तो आप लिखेंगे आउटपुट जीएसटी, और कितने का सेल कर रहे हैं, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड का। इस बार जीएसटी कितना है, देखिए एटीन परसेंट है, एटीन परसेंट है तो again nine percent C G S T, nine percent S G S T, तो नाइन परसेंट निकाल लीजिए, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री और four sixty seven, six seven four zero, ठीक है। आपके पास दोनों सेम आएगा, इसीलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नाइन के टेबल से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया और आगे का दो जीरो रिमूव कर दिया। आसान तरीका बता रहा हूँ ओरली कैलकुलेट करने का। आप लास्ट के दो जीरोस को क्या करिए, इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि नाइन परसेंट मतलब ठीक है ना अपॉन हंड्रेड है, तो दो जीरो इग्नोर कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, इसको ऐड कर दीजिए, आपके पास जीएसटी पेबल आ जाएगा। जीरो फोर और four eight, seven seven fourteen and six six twelve one thirteen. So ये रहा आपके पास G S T payable, sorry output G S T. क्यों आउटपुट क्यों? क्योंकि टोटल जीएसटी आ गया सेल्स पर, सेल्स का जीएसटी हमेशा आउटपुट जीएसटी होता है, ठीक है। अब ये तो जीएसटी हो गया किस चीज का? सेल का, परचेज का जीएसटी। अब आप परचेज भी कर रहे होगे तो परचेज करेंगे तो जीएसटी क्या लगेगा? ओ ओ तो क्या लगेगा परचेज पे जीएसटी को क्या बोलते हैं? क्या परचेज वर्ड बोलते हैं? नहीं, जब परचेज करते हैं तो उस जीएसटी को क्या बोलते हैं? इनपुट जीएसटी, है ना। परचेज करेंगे या परचेज से जुड़ा कोई खर्चा होगा उसको जीएसटी को कहेंगे इनपुट जीएसटी। और इनपुट जीएसटी कितने पे लगना है? सेवेंटी थाउजेंड पे। अगेन सेवेंटी थाउजेंड है, नाइन परसेंट नाइन परसेंट निकालेंगे, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री सिक्सटी थ्री, ठीक है, हमने निकाला सेवन नाइन जा, ठीक है, क्योंकि सेवेंटी थाउजेंड है, सिक्सटी थ्री सिक्सटी थ्री, सो आपके पास आ गया ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब आपके पास आपका आंसर दिख रहा होगा, जरूर दिख रहा होगा आपको जीएसटी पेबल साफ साफ दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि आपके पास आउटपुट जीएसटी ज्यादा है, इनपुट जीएसटी कम है। सिंपली आपका आंसर आपका आंसर आ रहा है कितना? Eight hundred eighty. Eight hundred eighty आपका क्या हो रहा है? जीएसटी पेबल है। और आप ऐसे भी चेक करके देख लीजिए, यहां पर आप निकालिए अलग अलग, इसमें से इसको माइनस कर दीजिए तो आपके पास निकल आएगा, हाँ आपके पास निकल आएगा कितना? फोर फोर्टी, यहां भी माइनस कर दीजिए four forty, so total add करिए कितना आएगा? Eight eighty. ये आपके पास है जीएसटी पेबल। अब तो नहीं भूलने वाले हो पक्का। पर मैंने बताया ये क्वेश्चन आप कब करोगे, ऐसा फॉर्मेट कब बनाने की जरूरत पड़ सकती है पड़ सकती है आपको, जब आपको क्या हो परचेज सेल सारा दिया हो, ये पूरे फर्म के नज़र से हम कर रहे हैं एग्जाम्पल, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, ऐसा ही एक और टिपिकल क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए अब इस बार जो है जीएसटी जो है वो लगेगी, पर सीजीएसटी एसजीएसटी नहीं लगेगी। ऐसा कैसे पहचाना? हाँ, अगर लाइव बैठे हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए वाई इसमें आईजीएसटी लगेगा, क्यों? जब तक मैं आपके लिए क्या कर रहा हूं, क्वेश्चन करना शुरू करता हूं, आप मुझे बताइए why we will apply I G S T not C G S T, S G S T नहीं अप्लाई करेंगे, क्यों? तो पहला कॉलम पर्टिकुलर्स का हो गया आपके पास, दूसरा कॉलम हो गया अमाउंट का, तीसरा कॉलम हो गया I G S T. Yes, I G S T is equal to both C G S T plus S G S T, दोनों ऐड कर दीजिए, इसका टोटल होता है आई जी एस टी। क्योंकि मैंने कहा इसको कलेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट करती है इंटीग्रेटेड जीएसटी को, और दोनों को बांट देती है, ठीक है। और आपने अगर जवाब दे दिया है तो मैं भी तुरंत देखता हूं। तो टोटल जीएसटी पेबल देखिए, क्योंकि इंटर स्टेट नहीं है, साफ साफ लिखा है कि गुड्स कहाँ पे हैं, सेल कहाँ हो रहा है, आउटसाइड the state हो रहा है, और इवन परचेज भी कहाँ से हो रहा है, आउटसाइड the state हो रहा है। तो जब आप सेल करेंगे, सेल करेंगे तो लग जाएगा आउटपुट। अच्छा, कैसे मालूम चलेगा कि आउटपुट ज्यादा होगा? अगर आप मुझसे ये पूछेंगे तो आप सेल की वैल्यू से देख के बता सकते हैं कि आउटपुट ज्यादा लगेगा। सेल की वैल्यू ज्यादा दिख रही है, साफ साफ दिख रहा है, सेल ज्यादा में कर रहे हैं, या ऐसे कहें दुकानदार हमेशा profit में बेचते हैं, है ना, तो जो profit में बेचते हैं तो जितना profit का हिस्सा आता है वही फाइनल क्या होता है, पे जीएसटी एक्चुअली पेबल होता है। फिर से लॉजिक के नजर से कह रहा हूं, अगर दुकानदार ने खरीदा साठ हजार का और बेचा कितने का, एक लाख का, profit कितना कमाया, profit कितना कमाया, चालीस हजार का कमाया profit. तो profit पे जीएसटी निकाल दो, बस एक्चुअली में उतना ही जीएसटी पेबल होता है। टेस्ट करके दिखाएं ये वाला, आओ करके देखते हैं। यही चीज करेंगे भी, पहले पहले पूरा फुल करेंगे फिर ये भी करके दिखाएंगे। तो जीएसटी आउटपुट, क्योंकि सेल कर रहे हैं, हाँ जीएसटी आउटपुट, तो आउटपुट जीएसटी, हाँ अमाउंट है वन लाख का, वन लाख का सीधे सीधे अठारह परसेंट निकाल देंगे, नाइन नाइन एटीन, ठीक है ना, नाइन परसेंट ये है प्लस नाइन परसेंट ये है, तो टोटल हो गया eighteen percent. So eighteen percent सीधे निकालना है हमको, वन लाख का एटीन परसेंट करेंगे तो एटीन थाउजेंड आ गया, ठीक। ये हो गया हमारे पास जीएसटी का आउटपुट। अब इनपुट भी निकाल दो, आओ इनपुट निकालते हैं। इनपुट इनपुट किस पे निकलेगा, परचेज पे निकलेगा, ये आप जान चुके हैं। तो अब परचेज प्राइस कितनी मेरी, सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड पर एटीन परसेंट निकालना है, सिक्स एट जा फोर्टी एट, सिक्स वन जा सिक्स और four ten, so ten thousand eight hundred, ठीक। तो आपके पास जीएसटी आ गया टेन थाउजेंड एट हंड्रेड। आप सिंपली देखो आपके पास आउटपुट की वैल्यू ज्यादा है, वैसे भी मैंने बता दिया था, आप पहचान सकते हो आउटपुट जीएसटी ज्यादा आएगा क्योंकि सेल वैल्यू ज्यादा है। जब सेल की कीमत ज्यादा होगी तो सेल मतलब आउटपुट, आउटपुट की वैल्यू ज्यादा होगी। आपके पास नेट वैल्यू आ रहा है कितना, देखिए यहां पर सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक। यही है आपका जीएसटी पेबल। अब तो डाउट है ही नहीं, जीएसटी पेबल है। याद रखिएगा इसमें टोटल जीएसटी है, अगर इसमें स्टेट और सीजीएसटी नहीं है क्योंकि इसमें आईजीएसटी है, क्योंकि ये आउटसाइड the state लिखा है, कीवर्ड है आउटसाइड the state, जिससे आप पहचान गए। अब मेरा क्वेश्चन यहां पर यह है, क्या हमको इसको डायरेक्टली निकाला जा सकता है? हाँ, मैंने कहा डायरेक्टली भी निकाला जा सकता है। डायरेक्टली कैसे निकालेंगे, आइए डायरेक्टली भी निकाल देते हैं, ठीक है, डायरेक्टली भी निकाल देते हैं। डायरेक्टली निकालने के लिए आपको ले चलते हैं इस पार्ट पे।
मैंने कहा ध्यान दीजिएगा, जो profit आ रहा है दुकानदार का, जो सेलर का profit आ रहा है, profit कैसे आता है आपको मालूम है, S P minus C P gives you profit. S P है एक लाख, ठीक है, सी पी है साठ हजार, तो profit कितना आ रहा है चालीस हजार। तो एक तरह से शॉपकीपर ने कि, कि, कितने पर कितने पर जीएसटी पे करना है, इसी पे पे करना है, क्योंकि साठ का तो जीएसटी ऑलरेडी वो दे ही रहा है, तो उसका तो जीएसटी एडजस्ट होना ही होना है इनपुट के नाम पर। थोड़ा सा थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ठीक है। मैथ्स आपको कहता है आप लगाते रहो लगाते रहो, और जितना लगाओगे गलतियां मिलेंगी, थोड़ा गुस्सा आएगा, मन करेगा बुक फेंक दे उठा करके, हट नहीं आ रहा, हट, गुस्सा आ जाएंगे। कभी कभी ऐसा होता है, होता है कि नहीं होता है? क्वेश्चंस आ नहीं रहे होते हैं, मन तो करता है एकदम फेंक दें उठा करके क्या मैथ्स की बुक, बहुत ही बकवास सब्जेक्ट है। गर्ल्स तो ज्यादातर मेरी यही कह रही हैं, है ना, एग्री कर रही हैं मुझसे। Don't worry sir Tarun Rupani है ना, बस इतना हौसला रखना, इतनी हिम्मत रखना और बार बार उस लेसन वीडियो को चला के देखना जो मैंने आपके लिए बनाया है। इतना प्रॉमिस कर रहा हूं, इतना वचन दे रहा हूं, हर बार शायद मैं आपको उड़ करके, यस, आपके मोबाइल से उड़ करके आपके घर पे यस लैंड करता हुआ नजर आऊंगा, आपको दिखाई देने लगूंगा आपको। और मेरी बात को याद रखना, आपको महसूस होगा कि मैं उस क्वेश्चन को कर रहा हूं। बस सिर्फ हौसला रखना है, पेशेंस रखना है। मैथ्स आपकी क्या करता है ना, आपके पेशेंस को चेक करता है। हाँ, देखता है कि आप बहुत ज्यादा उतावले तो नहीं हो, बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी गुस्सा जाने वाले या बहुत जैसा जैसे एक जगह बैठने वाले नहीं हो, कहीं बैठ नहीं पाते हो एक जगह, बस उठ के बस भागने लगते हो। तो मैथ्स कहता है नहीं, थम जा, रुक जा भाई, रुक जा, तू बैठ ले थोड़ी देर, थोड़ा रिलैक्स हो जा, मोबाइल बंद, दोस्त बंद, गाने बंद, कॉन्सेंट्रेट, मोबाइल सब कुछ बंद करके तब करो, कॉन्सेंट्रेट होकर करो। I promise you कुछ ही दिनों के अंदर मैथ्स से प्यार नहीं हो जाएगा तो फिर मुझसे कहना तुम। यस, इसीलिए कह रहा हूं मैथ्स मच्छर मच्छर है, मार डालेंगे मिलकर के। चलो बढ़ते हैं आगे। तो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। अब जीएसटी सिर्फ सिर्फ किस पे लगाना है, इस पे लगाना है। इतना लंबा कैलकुलेशन करने की कोई झमेला लेने की जरूरत नहीं है। आपको profit, दुकानदार को profit हो रहा है चालीस हजार का, जीएसटी पेबल सीधे निकाल लो। जीएसटी पेबल कैसे निकालोगे? जीएसटी पेबल निकालोगे G S T percent of profit, simple. और आपका जीएसटी कितना है? अठारह परसेंट है, है ना? अठारह परसेंट ये रहा, अठारह percent, nine plus nine eighteen percent, eighteen percent of forty thousand निकाल दो, सिंपल। फोर्टी थाउजेंड का अठारह परसेंट आपका आंसर आ गया। क्या आंसर आया? Seven thousand two hundred. यही तो मैं कह रहा हूं, यही तो मैं कह रहा हूं आपको, मैथ्स आपको कहता है आप पेशेंसली क्या करो, चीजों को ऑब्जर्व करो, लगाते रहो और किसी भी डिस्ट्रैक्शन को रास्ते में मत आने दो, ठीक है? क्योंकि आपको बहुत लोग क्या करेंगे, बहुत चीजें डिस्टर्ब करेंगी, हो सकता है शायद आपका प्यारा दोस्त भी आपको डिस्टर्ब करेगा, तो प्लीज don't mind, उसको थोड़ी देर के लिए क्या करो, मोबाइल को अपने एयर एरोप्लेन मोड में डाल दो। हाँ, मैं जब लाइव सेशन ले रहा होता हूं, don't mind, मैंने भी एरोप्लेन मोड में डाल दिया कुछ समय के लिए, ताकि मैं आपके साथ लाइव जब हूं, मैं और आप हों, तो बीच में मेरे कोई ना आ पाए। चलो आगे बढ़ जाते हैं और इस तरह से ये क्वेश्चन फिनिश हो जाता है, ठीक है? दोनों तरीके से आपने देख लिया है। आइए अगले क्वेश्चन में फटाफट बढ़ते हैं क्योंकि क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। ये कंसेप्ट पूरा फिनिश करके ही दम लूंगा मैं। जीएसटी मतलब फिनिश, फिनिश करके ही दम लेंगे हम लोग। इस बार क्या होने वाला है देखिए, इस बार आपके पास फिर से क्या है, दो तरह का, दो तरह का होने वाला है। देखिए आपको साफ साफ दिख रहा होगा, आपका सेल्स कम है और वो भी आउटसाइड है, तो जब सेल्स कम कीमत का है और परचेज है ज्यादा, तो आपका इनपुट जीएसटी ज्यादा होगा। कैसे मालूम चल गया सर आपको? क्योंकि मुझे दिख रहा है परचेज प्राइस ज्यादा होगा। तो आपको जब इनपुट माइनस आउटपुट निकालना हो तो आपका फॉर्मूला बन जाता है जीएसटी क्रेडिट। ये वो जीएसटी है जो अभी बैलेंस में रखी है, क्रेडिट में रखी है, किसके पास? यस, फर्म के पास, ठीक है। मतलब अभी फर्म को जीएसटी पेमेंट नहीं करना है, ऑलरेडी ज्यादा जमा है गवर्नमेंट के पास। Got it? इसे कहते हैं इनपुट जीएसटी क्रेडिट। तो मेरी ट्रिक से करोगे इस बार? हाँ, सीधे कर देते हैं, क्योंकि इस बार क्या है, अगेन आउटपुट है, out sorry outside the firm है, तो आपको क्या लगने वाला है, आईजीएसटी लगने वाला है, आईजीएसटी लगने वाला है, ठीक है। सीजीएसटी एसजीएसटी नहीं लगेगा, सीधे लगेगा इंटीग्रेटेड जीएसटी, क्योंकि फर्म के आउटसाइड the good cell हो रहा है। और आपको निकालने का मैंने कहा इतना लंबा करने का मन नहीं कर रहे, तो आप सीधे क्या करें, profit से निकाल दीजिए। आप यहां से निकालिए, लॉस हो रहा है सर, profit नहीं लॉस हो रहा है, देख लीजिए, क्योंकि आपको क्या हो रहा है, बीस हजार का लॉस हो रहा है, आपकी परचेज प्राइस ज्यादा है। तो when the cost price is greater than selling price it is loss, और आपका लॉस हो रहा है कितने का, एक लाख माइनस एक लाख बीस हजार, आपका लॉस हो रहा है ट्वेंटी थाउजेंड का। तो ट्वेंटी थाउजेंड पे जीएसटी है नाइन प्लस नाइन, क्योंकि आईजीएसटी दोनों को ऐड करके बनता है, so it gives you eighteen percent, eighteen percent of twenty thousand.
सिंपल जीएसटी क्रेडिट आपका आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? हाँ, इस फॉर्मूले को लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको इतना लंबा। एक बार परचेस पे लगाओ, ये रहा, एक बार सेल पे लगाओ, नहीं, एक ही बार में लगाओ, सीधे profit पे लगा दो, ठीक है। सो अब आपका लॉस हो रहा है तो इसीलिए जीएसटी क्रेडिट बोल रहा हूं। कितना लगेगा? जीएसटी, ओ ओ ओ ओ जीटीएस बनने वाला था ये तो, है ना, जीएसटी, हाँ जीएसटी, ठीक है, ये आईजीएसटी है और ये क्या है, क्रेडिट, ठीक है, क्योंकि लॉस है। और सीधे निकालो two thousand twenty thousand का कितना percent, eighteen percent, nine plus nine eighteen percent, so this gives you three thousand six hundred. Three thousand six hundred आपका आंसर है। याद रखिए, आपने कंसेप्ट समझा तो वो कंसेप्ट अब आपके दिमाग में रहना चाहिए, और उस कंसेप्ट को और स्ट्रांग बनाने के लिए उसी पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहो। सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस की जब प्रैक्टिस कर लेंगे तो it will get deeper into your subconscious mind, और उस तरह के क्वेश्चंस फिर आपसे गलती नहीं होने वाली है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, और अब एक क्वेश्चन ऐसा जो ओ ओ I think अब सिमिलर है। ये क्वेश्चन आप स्क्रीनशॉट ले लो और मुझे इसका आंसर देना, मुझे बहुत खुशी होगी मेरे प्यारे सुपरस्टार्स मुझे इसका आंसर देंगे। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आपको इसमें जीएसटी पेबल निकालना है। Take a screenshot, question number five है, आपको जीएसटी पेबल निकालना है। क्या मैं क्वेश्चन कह रहा हूं? फाइंड जीएसटी पेबल, और मुझे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए मैं देखता हूं मेरे कितने प्यारे सुपरस्टार्स मेरे साथ रात को, यस रात को डटे हुए हैं। चलो, क्योंकि अभी रात बाकी है। चलिए अगला क्वेश्चन मैं आता हूं। मैं इस क्वेश्चन पे स्क्रीन पर आ गया हूं। यह क्वेश्चन है, the base price of Activa five G is forty two thousand. मैंने क्वेश्चंस एस चांद नाम की बुक के, हाँ जिसमें ओपी मल्होत्रा अनुभव गांगुली वाली जो बुक है, यस, उसके मैंने क्वेश्चंस लिए हैं, उसके कुछ इलस्ट्रेशंस भी लिए हैं, और मैं चाहूंगा कि आप सब स्वयं लगाइए, कोशिश करिए बिना देखे लगाइए, ठीक है, मेरे साथ लगाइए। तो base price of the Activa दे दिया है। बेस प्राइस, क्योंकि मैंने कहा जब आप खरीदने जाते हो फर्म के साथ, जब आप खरीदने जाते हो तो आपको जो प्राइस पे करना होता है वो कॉस्ट प्राइस, मतलब टैक्सेबल अमाउंट प्लस जीएसटी, हम ये देते हैं दुकानदार को, ठीक है। तो अब ये फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, हम लोग के पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। चलो ध्यान देते हैं। कह रहा है base price of Activa is forty two thousand, ठीक हो गई। चलो बेस प्राइस दे दिया, Base price forty two thousand है, गिवन डाटा हो गया। जीएसटी कितना देना है, ट्वेंटी एट परसेंट। तो आपको मालूम ही है, टोटल जीएसटी निकालो, ठीक है, टोटल जीएसटी निकालो तो ट्वेंटी एट परसेंट किस पे लगाएंगे, जितना टैक्सेबल है, क्योंकि इसमें डिस्काउंट तो है नहीं। क्या डिस्काउंट दिख रहा है क्या कहीं पर? नहीं ना। अगर डिस्काउंट होता तो डिस्काउंट पहले निकाल के माइनस कर देते, है ना। मैंने टैक्सेबल अमाउंट का फॉर्मूला डायरेक्ट भी दे दिया था, ठीक है। सीधे क्या करेंगे आप, जीएसटी निकालेंगे। कितना जीएसटी है, ट्वेंटी एट परसेंट। किसका निकालेंगे twenty eight percent? Forty two thousand का। यही आपका टैक्सेबल अमाउंट है। कितना आएगा जीएसटी, मैं निकाल रहा हूं, G S T is equal to two eight, twenty eight percent of forty two thousand. Solve करिए,
Eleven thousand seven hundred sixty sixty.
चलिए twenty eight into four twenty multiply कर देंगे, इलेवन थाउजेंड सेवन सिक्सटी आपका क्या आ जाएगा, जीएसटी आ जाएगा, ठीक है। पर ये तो हो गया पहला अमाउंट हो गया, ठीक है। अब आपसे क्या पूछ रहा है, what is the C G S T and what is the S G S T. आपको पता ही है कि G S T is sum of C G S T as well as S G S T, दोनों को ऐड कर देते हो तो आपका क्या बन जाता है, जीएसटी टोटल बन जाता है, यही ना बनता है। इसका मतलब आप चाहे तो फोर्टीन फोर्टीन परसेंट करके निकाल लेते हैं इसमें से, इस ट्वेंटी एट परसेंट को फोर्टीन परसेंट इसका, फोर्टीन परसेंट इसका, ऐसे भी कर सकते थे, सोच सकते थे, और फोर्टीन फोर्टीन परसेंट दो बार निकाल देते तो भी आपका आंसर आ जाता C G S T S G S T. और यहां तो उसको हाफ कर दीजिए, क्योंकि आपको मालूम चल गया है कि ये दोनों हमेशा इक्वल होते हैं और दोनों एडअप करके ही सीजीएसटी बनते हैं, डिस्कस किया था, तो इसीलिए आप इसका हाफ कर दीजिए। C G S T, C G S T is equal to S G S T is equal to half of G S T. कर सकते हो ये लाइन, क्लियर है ये बात, है ना, इसमें तो डाउट है नहीं, कर दो। तो आप half of eleven thousand seven hundred sixty कर दो, कितना आएगा आओ देखें, टू फाइव जा टू एट जा, then to eight जा जीरो जा, तो five thousand eight hundred eighty आपका आंसर आ गया सीजीएसटी और five thousand eight hundred eighty आ गया एसजीएसटी। फाइनल क्या क्वेश्चन पूछा है, लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा है आपके लास्ट पार्ट में पूछा है total amount the buyer has to pay. तो मैंने बताया मैं और आप बायर हैं, ठीक है ना, तो हम कौन सा अमाउंट पे करते हैं, अमाउंट पे करने को कहते हैं, जो अमाउंट देते हैं वो क्या होता है, टैक्सेबल अमाउंट ध्यान से सुनिए, हाँ हाँ टैक्सेबल, टेबल नहीं भाई, टैक्सेबल, यहाँ तो टेबल बनने वाला था। टैक्सेबल अमाउंट, जो टैक्स लगने वाला अमाउंट था वो, जिसको सेलिंग प्राइस भी कह रहा था क्वेश्चन में, प्लस जीएसटी, ये हमें देना होता है। दुकानदार हमें जो गुड्स है उसकी कीमत प्लस उस पर लगने वाला जीएसटी दोनों हमसे लेता है। जीएसटी वो नहीं भरेगा, आपको भरना पड़ेगा, आपको जोड़ के कहेगा, बताएगा वो। तो इसीलिए मेरे पास टैक्सेबल अमाउंट है फोर्टी टू थाउजेंड और जीएसटी टोटल लग रहा था eleven thousand seven hundred sixty. तो एक्टिवा कितने की पड़ी? एक्टिवा मुझे पड़ी four one three fifty three thousand. अरे अभी भी सस्ती है भाई, हाँ बड़ी सस्ती है जी एक्टिवा क्वेश्चन में तो। असली में तो जाओगे एक्टिवा खरीदने, I think approximately seventy eighty thousand के आसपास चल रही है आजकल, है ना। शायद आप में से किसी के पास है क्या एक्टिवा? हाँ, अगर आप में से किसी के पास है एक्टिवा तो कौन सा मॉडल है एक्टिवा का ये भी बताना। और फाइव जी है कि सिक्स जी? हाँ वो मॉडल आता है ना five G, four G, six G, कौन सा मॉडल है ये भी मुझे बताना। लाइव हो तो अभी बता सकते हो। मेरे पास वैसे एक्टिवा नहीं है, मेरे पास जुपिटर भी है, हाँ टी वी एस की जुपिटर। चलो आगे बढ़ जाते हैं, for just for kidding sake आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे ये आता हुआ, आइए, मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि साथ में मैथ्स लगाओगे तो ही मजा आएगा। मैथ्स लगाने की, प्रैक्टिस करने की चीज है। मैथ्स मतलब थोड़ा पेशेंस, मैथ्स मतलब नोटबुक लो, बुक लो, बैठो, लगाओ, गलती आए फिर मिस्टेक करो तो फिर चेक करो, अपनी गलतियों को सीखो, जानो कंसेप्ट प्रॉब्लम कहाँ है, फिर मेरा वीडियो खोलो, फिर रिवाइज करो। ये आज आप लगा रहे हो मेरे साथ, हो सकता है आप शायद लाइव देख रहे हो और हो सकता है कि आपने इस मेरे वीडियो को रिकॉर्डेड फॉर्म में देखा होगा, क्योंकि लाइव आप नहीं बैठ पाए थे, कोई इशू नहीं है। दोबारा जब देखोगे उसको कहीं सेव कर लेना, और फिर जीएसटी की जब याद आए, जब जीएसटी में प्रॉब्लम आए, फिर मेरा ये वीडियो खोल करके फिर दोबारा चेक करके देखना, आपके कंसेप्ट्स जो हिल गए होंगे, कुछ महीनों बाद हिल जाते हैं ना कंसेप्ट, वो फिर याद आ जाएंगे। ठीक है, चलो the catalogue price. देखिए कैटलॉग प्राइस वो प्राइस होती है जो स्टिकर टाइप का लगा होता है। मैंने कहा ना tag price, catalogue price, mark price. तो कितना दिया mark price? Forty five thousand. A customer, the shopkeeper gives a discount of seven percent on list price, और एक बार और डिस्काउंट दे रहा है, and a discount of four percent on the balance. तो एक बार सेवन परसेंट, एक बार फोर परसेंट। चलो स्टार्ट करते हैं। मैंने बताया कि ये आपकी जो कैटलॉग प्राइस है ये आपकी टैक्सेबल अमाउंट नहीं है, इस पे जीएसटी कभी नहीं निकालना, क्योंकि डिस्काउंट के माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचती है जीएसटी हमेशा उस पर लगता है। फिर से डिस्काउंट निकालने के बाद जो अमाउंट बचता है ना, डिस्काउंट काटने के बाद, जैसे मैंने बाटा शू वाला एग्जांपल दिया था, है ना, स्टार्टिंग में आपने देखा था ना बाटा शू वाला, जू तो शूज तो था कितने का, एक हजार का, पर उसमें डिस्काउंट था, तो डिस्काउंट काट दिया जितना, डिस्काउंट कटने के बाद जो वैल्यू बचती है उसे कहते हैं टैक्सेबल अमाउंट, और उस पर लगना है जीएसटी। ठीक है, हमारे केस में भी यही करना है। हमें कैटलॉग प्राइस हाँ मैं लिख देता हूँ सी, सी नहीं बन रहा है ये, कैटलॉग प्राइस जिसको हम मार्क प्राइस भी बोलते हैं, कई बार इसको list-price भी बोला जाता है, टैग प्राइस भी बोला जाता है। मैं कई सारे नाम लिख दे रहा हूँ, देखो कई सारे नाम लिख दिया, catalogue price, mark price, list price, tag price. ये टैक्सेबल अमाउंट अभी नहीं है, ठीक है। ये कितना है हमारे क्वेश्चन में, रुपीज फोर्टी फाइव थाउजेंड है। और हमें तो निकालना क्या है, हमें तो डिस्काउंट माइनस करके प्राइस निकालना है। तो आपको निकालना है टैक्सेबल अमाउंट। कौन सा अमाउंट? टैक्सेबल अमाउंट, जिस पर टैक्स लगना है। और फॉर्मूला क्या है, mark price minus sorry into hundred minus discount percent upon hundred. अगर एक डिस्काउंट हुआ तो ऐसा खत्म, पर मेरे केस में एक डिस्काउंट नहीं है, दो डिस्काउंट है। एक सेवन परसेंट का डिस्काउंट है और एक अगला डिस्काउंट कितने का है, फोर परसेंट। कितने डिस्काउंट है, दो। तो इसीलिए दो बार करो, ये डिस्काउंट डी वन और यहां कर दो हंड्रेड माइनस डी टू, दो बार। क्यों दो बार क्यों किया, समझ गए ना? तीन बार होता तो तीन बार करते, ठीक है। Hundred minus D three upon hundred. आओ पुट करते हैं फॉर्मूले में। मार्क प्राइस हमारे पास है forty five thousand multiplied by hundred minus discount, that means hundred minus seven, discount है seven, so this gives you ninety three upon hundred, सही है ना? और दूसरा है four percent, so hundred minus four कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स अपॉन हंड्रेड। थोड़ा कैलकुलेशन है यहां पर, हाँ थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। आओ करते हैं, एक दो तीन चार, नहीं तीन कटेगा है ना, तीन जीरो कट पाएंगे, तीन जीरो काट देते हैं, एक दो तीन, तीन जीरो कट गए। चलो आगे करते हैं, आगे हमको क्या करना है अब, तीन जीरो कट गए, एक जीरो नीचे बचा हुआ है, चलो फाइव से काट देते हैं, फाइव टू जा, फाइव नाइन जा। ध्यान देखना है जल्दी से कैसे क्या होगा, सॉल्व करना है। अब करना है टू वन जा, टू फोर जा, टू एट जा। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है हम लोग को, nine multiplied by ninety three multiplied by forty eight. करो फटाफट मल्टीप्लाई, क्या आ जाएगा तुम्हारे पास, टैक्सेबल अमाउंट। ठीक है, क्या आ जाएगा टैक्सेबल अमाउंट,
Four zero one seven six.
वो क्या आ रहा है मल्टीप्लाई करने पे, four zero
One seven six.
one seven six. तो ये वो अमाउंट है जिसपे अब आपका जीएसटी लगना है, ठीक है ना, क्योंकि आपने क्या कर दिया, सॉल्व किया, ये आपका निकला टैक्सेबल अमाउंट और टैक्स कितना है, अट्ठाईस परसेंट। चलो जीएसटी निकाल देते हैं तुरंत, फटाफट कैलकुलेट करते हैं इसको भी। जीएसटी कितना निकलेगा, अट्ठाईस परसेंट ऑफ forty thousand one hundred seventy six. हाँ मैं मैं इसको क्या करूंगा, यस अगर मुझसे पूछोगे तो मैं कहूंगा कि पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, किसको, twenty eight multiply by forty thousand one hundred seventy six multiply कर दो, और लास्ट में क्या करो, अपॉन हंड्रेड के लिए लास्ट से यूनिट प्लेस से टू डिजिट बाद डेसिमल लगा दो, ठीक है ना। थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा, मैं मान रहा हूं थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा। क्या करोगे, four zero one seven six multiplied by twenty eight करेंगे, ठीक है। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, कितना आ रहा है,
Eleven thousand one eleven two forty nine two forty nine twenty eight.
ये आएगा। मैंने अभी क्या कर दिया, कैलकुलेशन पूछ लिया और तब मैं यहां पे लिख रहा हूं, आपको तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, आपको कोई बताने के लिए नहीं है। आपका आंसर आ जाएगा yes eleven eleven thousand two hundred forty nine point two eight. ये जो आपका कैलकुलेशन आ रहा है after dividing two decimal places आ रहा है, ठीक है। हंड्रेड था, टू डेसिमल प्लेसेस के बाद निकाल देंगे, पर ये तो क्या आया आपका जीएसटी आ गया, इतना जीएसटी दे करना है। आपके कंप्यूटर का प्राइस कितना है, यस डिस्काउंट काटने के बाद कंप्यूटर का प्राइस इतना है, और जीएसटी कितना देना है आपको, ये रहा। क्वेश्चन में क्या पूछा है, find the amount, just question देखते हैं, find the amount of GST. तो अमाउंट ऑफ जीएसटी तो आपका आ गया, ये रहा अमाउंट ऑफ जीएसटी, ये रहा eleven thousand two hundred forty nine point two eight. अब दूसरा क्वेश्चन क्या है, फाइंड the final price. तो फाइनल प्राइस तो ऐड करके आता है, ठीक है ना। फाइनल प्राइस निकालने के लिए क्या करेंगे आप, जो आपका कंप्यूटर का प्राइस है four one seven six plus कितना, eleven thousand two hundred forty nine point two eight, ठीक है। ये आपका फाइनल प्राइस यहां पे आ रहा है। टू एट तो एज it is decimal में है, आ जाएगा, और आपके पास आंसर आ जाएगा सेवन फाइव ट्वेल्व और यहाँ पे आ जाएगा four one five. So this gives you the final price. हाँ, fifty one thousand four hundred twenty five rupees twenty eight पैसा। चलो राउंड ऑफ कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव रुपीज तक ही रह जाएगा। Fifty one thousand four hundred forty two four hundred twenty five rupees, इतने का आपको आपका कंप्यूटर मिल जाएगा। चलो क्लियर है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। If this is clear, otherwise आपको स्क्रीनशॉट लेने की पूरी परमिशन है, आप स्क्रीनशॉट लीजिए। हाँ बैक कर सकते हैं क्योंकि आपके पास तो बैक का भी ऑप्शन है, ठीक है ना। लाइव सेशन है, रिकॉर्डेड सेशन में जाइएगा, बैक कर लीजिएगा और फिर देख लीजिएगा अगर कुछ भी डाउट लगता है तो। And do let me also know if there is any confusion you have.
अगेन एक कार खरीद रहा है Mister Purohit purchased a car, ठीक, कार खरीद रहा है five lakh thirty six thousand five hundred at a discount of ten percent, ठीक है, यहां पे हो गया डिस्काउंट है टेन परसेंट का। इंश्योरेंस कितने का है कार में? Four percent of the discounted value. Insurance की वैल्यू नहीं दी हुई है, हमें इंश्योरेंस की वैल्यू निकालनी है। और फिर क्या करना है, उस पर जीएसटी भी लगना है, कितना? अट्ठाईस परसेंट कार पे लगना है, अठारह परसेंट इंश्योरेंस पे लगना है। अच्छा, दोनों पे अलग अलग जीएसटी लगना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आओ अलग अलग कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि इसमें दोनों आपको अलग अलग कह रहा है निकालने के लिए। कोई बात नहीं, हम लोग निकालेंगे, दोनों अलग निकालेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, कार की कीमत है मार्क प्राइस, ये रहा मार्क प्राइस हमारे पास है five lakh thirty six thousand five hundred, ठीक है। इस मार्क प्राइस पर हमें क्या करना है, डिस्काउंट देना है। कितना डिस्काउंट है? Ten percent. सो डिस्काउंट है ten percent. Simply taxable price निकाल देंगे, टैक्सेबल अमाउंट निकाल देंगे। मैंने लिखा T amount, taxable amount. Formula क्या था टैक्सेबल का, क्या फॉर्मूला था? मार्क प्राइस। इसीलिए मैं कह रहा हूं जब फॉर्मूला याद नहीं करना चाहते हो तो एक ही तरीका है। क्या तरीका है? बार बार लगाओ, बार बार उस फॉर्मूले को पुट करो, हर बार लिखो, हर बार फॉर्मूला पुट करो, it will go deep into your memory, एकदम अंदर चला जाएगा, सबकॉन्शियस माइंड पे चला जाएगा और फिर फॉर्मूला आपको याद भी नहीं करना पड़ेगा। हाँ, ट्राई करके ही आजमा के देख लो, हर बार फॉर्मूला लिखो, हर बार फॉर्मूला लिखो, क्वेश्चन लगाओ, फॉर्मूला लिखो, it will get deeper into your brain. चलो five lakh thirty six thousand five hundred into hundred minus discount. आपका डिस्काउंट कितना है आपको साफ साफ दिख रहा होगा ten percent. So hundred minus ten gives you ninety, ninety upon hundred. Solve करिए जल्दी जल्दी, साथ साथ में लगाइए। दो जीरो यहां से कट गए, एक यहां से एक यहां से, दोनों से एक एक जीरो कट गया। नाइन से मल्टीप्लाई करिए, नाइन जीरो जीरो, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर और फाइव फिफ्टी एट, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और फाइव थर्टी टू, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और थ्री फोर्टी एट। ओ ओ आप जल्दी की मैं हम्म क्या कहते हो, यही प्राइस आ रहा है आपके पास four lakh eighty two thousand eight hundred fifty. चलिए ये आपका कौन सा प्राइस आ गया, टैक्सेबल अमाउंट आ गया। थोड़ा मैंने जल्दी करने की जानबूझकर कोशिश की ताकि आप भी क्या करो, फटाफट एनर्जी लगाओ, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाएं। अभी आपने निकाल दिया इसका टैक्सेबल अमाउंट कार का। अब कार पे जीएसटी कितना है, कार पे जीएसटी है ट्वेंटी एट परसेंट। तो अब जीएसटी निकाल दें, जीएसटी ऑन कार कितना है, कार मैंने लिख दिया जीएसटी ऑन कार, ठीक है। फटाफट मल्टीप्लाई करना होगा, ध्यान दीजिएगा इसको कैसे निकालेंगे। Twenty eight percent of four lakh eighty two thousand eight hundred fifty, है ना। आओ करना शुरू करें। Four lakh eighty two thousand eight fifty, zero यहां से कट गया, जीरो यहां से कट गया, फाइव टू जा फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, कलर चेंज कर दो, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, बचा थर्टी टू, फाइव सिक्स जा थर्टी, बचा ट्वेंटी एट, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, बचा थ्री, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। ठीक है, और नीचे क्या बच रहा है, टू, टू वन जा टू फोर्टीन जा, तो आपको क्या करना है, fourteen multiplied by nine six five seven, fourteen का टेबल आना चाहिए। देखिए आपको टेबल्स आएंगे तो जल्दी हो जाएगा, आसान हो जाएगा। ठीक है,
One three five one three five one nine eight.
कितना आ रहा है, ये रहा आपका G S T, G S T on car, car पे लगने वाला जीएसटी। ठीक है, होप आप मेरे भी कैलकुलेशंस चेक कर रहे हैं क्योंकि ये कैलकुलेशंस आपके सामने है स्क्रीन पर। तो यहां तक तो कार की साइड हो गई। आइए अब निकालते हैं जीएसटी ऑन कार अट्ठाईस परसेंट था। आपको कहा था कि क्या करेंगे, कार पे प्रीमियम भी लगना है। प्रीमियम कितना लगना है, फोर परसेंट। फोर परसेंट किस पे, डिस्काउंटेड वैल्यू पे, अर्थात आपके डिस्काउंट करने की बाद की वैल्यू। तो आपको याद होगा ये वैल्यू आपकी डिस्काउंटेड वैल्यू है जिस पर डिस्काउंट लग चुका है, four lakh eighty two thousand four lakh eighty two thousand eight hundred fifty. तो ये डिस्काउंटेड वैल्यू है, आपको इस पर प्रीमियम निकालना है। पहले तो प्रीमियम कितना होगा ये निकालना है। प्रीमियम कार, देखिए कोई भी गाड़ी खरीदते हैं तो आपको इंश्योरेंस देना पड़ता है, पता है कि नहीं है? गाड़ी खरीदोगे तो इंश्योरेंस करना पड़ेगा। आजकल तो जानते हो मोबाइल पे भी इंश्योरेंस हो रहा है, ऑनलाइन खरीदा होगा तो उस पर दिखाता है इंश्योरेंस प्रीमियम। तो कितना प्रीमियम है, फोर परसेंट। आओ कितना आ रहा है तुरंत निकालते हैं, फोर परसेंट। मल्टीप्लाई करो जल्दी से मेरे साथ, जीरो जीरो यहां से कट गया और क्या कर दें, टू से डिवाइड कर दें। हाँ मैं कर रहा हूं, फटाफट बताना साथ में। टू टू जा टू फाइव जा, और फाइव से इसको काट दें, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, वही वापस कट जाएगा, five six nine six five seven, two से मल्टीप्लाई कर दें, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन वन इलेवन, टू सिक्स जा ट्वेल्व वन थर्टीन और टू नाइन जा एटीन वन नाइनटीन। तो इंश्योरेंस प्रीमियम कितने का है, nineteen thousand three hundred fourteen का है। अब इंश्योरेंस प्रीमियम तो आ गया कितना है, पर इंश्योरेंस प्रीमियम पे क्या करना है, एटीन परसेंट जीएसटी लगने वाला है। तो मैं लिख रहा हूं जीएसटी ऑन इंश्योरेंस इस पे भी तो इंश्योरेंस पे जीएसटी लगेगा। कितना है परसेंट चेंज है इसका, अठारह परसेंट है। आप अट्ठाईस मत लगाइएगा, अट्ठाईस कार पे था तो मैंने कार पे अट्ठाईस लगाया था, ठीक है ना। कार पे जीएसटी अट्ठाईस परसेंट लगाया, ये रहा। इंश्योरेंस पे अठारह परसेंट, अठारह परसेंट किसका, इंश्योरेंस की वैल्यू का। और इंश्योरेंस की वैल्यू कितनी आ रही है प्रीमियम की, one nine three one four. फटाफट कैलकुलेट करो मेरे साथ, जल्दी जल्दी निकालो। अठारह परसेंट इसका निकालेंगे, या तो आप क्या करो, पहले अठारह से इसको मल्टीप्लाई कर दो और दो डेसिमल बाद पॉइंट लगा दो, ठीक है ना। क्या करना है, one nine three one four multiplied by eighteen कर दो, जो आएगा उसके बाद दो डेसिमल बाद पॉइंट लगा देना। क्या करोगे, क्यों जीरो हंड्रेड है,
Three four seven six four seven six point five two.
three. चलिए मैंने मदद ले ली है और मैंने बता दिया आपको आंसर है मदद के बाद। हाँ मैंने मल्टीप्लाई करवा लिया है और ये क्या कर दिया है आगे आंसर ये आ रहा है। क्या आ गया आपके पास, ये रहा जीएसटी जो कार पे सॉरी इंश्योरेंस पे लगने वाला था। क्लियर हो गया। अब आपके पास क्वेश्चन क्या है, total C G S T, total S G S T. आपके पास ये जीएसटी का जो टोटल है है ना, इसको हाफ कर दीजिए, कार के जीएसटी का और इंश्योरेंस के जीएसटी का हाफ कर दीजिए, आपको आ जाएगा सीजीएसटी एसजीएसटी। पहले टोटल कर लीजिए, टोटल जीएसटी ये दोनों को लेकर के है, ध्यान दीजिएगा, इसको और इसको दोनों को प्लस करना है। किन दोनों को, ये रहा one three five one nine eight plus ये दोनों G S T three four seven six point five two. जब आप ऐड करेंगे तो पैसा तो वापस आ जाएगा, पॉइंट फाइव टू तो वापस आ जाएगा, और एट और सिक्स फोर्टीन, नाइन और सेवन सिक्सटीन, वन सेवनटीन और four one five five one six. Please calculation आप भी चेक करते रहिएगा। और एट ये रहा एट एंड वन थ्री, तो ये रहा आपका total G S T one three eight six seven four point five two. अब इसका कर दो हाफ, जब इसका कर दोगे हाफ तो आपका आ जाएगा सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों सेम होगा, आप जानते ही हैं। किसका हाफ करेंगे, इसका हाफ कर दो हाफ फटाफट। हाँ हाफ मतलब इससे हाफ से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास आ जाएगा total total C G S T. क्या करेंगे, हाफ कर देंगे इसका, half of one three eight six seven four point five two. हाँ कितना आ रहा है, six nine Three three seven point two six.
Six nine nine three three Seven seven two six.
ये रहा आपका एस जी एस टी और सी जी एस टी। और अमाउंट पेड कैसे निकालेंगे, क्या कहते हो, अमाउंट पेड कैसे निकालेंगे? तो आपको टोटल पैसा जोड़ना पड़ेगा। यस, आपको जितना टैक्सेबल अमाउंट ऑफ कार है, जितना टैक्सेबल अमाउंट ऑफ प्रीमियम है, पहले इन दोनों को ऐड करेंगे, प्लस जो टोटल आपने जी एस टी निकाला कार का एज वेल एज कार का एज वेल एज प्रीमियम का, दोनों को ऐड कर देंगे। This will give you the total amount. सोचो रियल लाइफ में तुम्हारे साथ क्या हो रहा है सच में, अगर तुम जाओगे तो अगर ऐसा होगा तो तुम्हें क्या होगा इससे पता चल जाएगा। हाँ सच में मैं ऐसा कह रहा हूं, रियल लाइफ में ऐसा सच में होता है। तो आपको क्या होगा, जब आप रियल लाइफ की नजर सोचोगे तब आपको आ जाएगा। मैं थोड़ी देर से स्क्रीन से थोड़ा साइड हो जा रहा हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकें, है ना। ले लिया स्क्रीनशॉट? चलो मैं हट गया था, थोड़ा पीछे हो गया था। आगे बढ़ जाते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। आगे निशिता, हाँ निशिता क्या करने जा रही है निशिता? निशिता गई है शॉपिंग करने और क्या लेके आई है शॉपिंग से? Nishita goes to a shop buy a coat costing nine forty four. Nine forty four उसकी कॉस्ट प्राइस है, ठीक है। और क्या हुआ उसके बाद? उस पर सी जी एस टी लगने वाला है नाइन परसेंट। हाँ सी जी एस टी लगने वाला है नाइन परसेंट। और क्या करना है? पर वो दुकानदार को कहती है, क्या कहती है दुकानदार को? She tells the shopkeeper to allow the discount. मुझे डिस्काउंट दो। कितना डिस्काउंट दो कि मेरा प्राइस ऑफ कोट जो हो वो नाइन फोर्टी फोर आ जाए इंक्लूडिंग ऑफ जी एस टी। मुझे जी एस टी कॉस्ट है इतनी, G S T C G S T specifically nine percent. तो आप तो जानते हैं एस जी एस टी भी सेम होता है, ये तो रूल है, बेसिक रूल है कि दोनों सेम होते हैं। इसका मतलब जी एस टी कितना रहा होगा, सी जी एस टी और एस जी एस टी दोनों मिला के आपके बन जाते हैं यस जी एस टी। इसका मतलब जी एस टी एटीन परसेंट रहा होगा। पर उसकी क्या शर्त है दुकानदार से खरीदने की, कि मैं आपको नाइन फोर्टी फोर ही दूंगी टोटल, मैं आपको nine hundred forty four rupees दूंगी, इसके अलावा कुछ नहीं दूंगी। बाप रे, दुकानदार को क्या करना पड़ेगा? कस्टमर छोड़ने से पहले क्या करना पड़ेगा? यस, डिस्काउंट देना पड़ेगा दुकानदार को। आओ, तो ये उसका कॉस्ट प्राइस नहीं है, ये अब उसका क्या हो गया है, ये उसके लिए आ गया है प्राइस इंक्लूडिंग जी एस टी। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख दे रहा हूं, प्राइस इंक्लूडिंग जी एस टी। ये शॉपकीपर के लिए प्राइस इंक्लूडिंग जी एस टी है, ठीक है। तो चलिए, हमको सबसे पहले तो ये पता ही नहीं है कि वो किस प्राइस पे देगा कि ताकि ये पैसा जुड़ करके इतना आ जाए। आपको टोटल पैसा उस कस्टमर को, निशिता को इतना ही पैसा देना है, कितना, nine hundred forty four rupees. तो सबसे पहले तो ओरिजिनल प्राइस क्या है उसकी, जिसको हम टैक्सेबल प्राइस कहते हैं। क्या चीज? ओरिजिनल प्राइस, जिस प्राइस पे टैक्स लगेगा वो तो मालूम ही नहीं है। मैंने लिखा ओरिजिनल प्राइस, यहाँ टैक्सेबल प्राइस कितनी है, ये तो नहीं हो सकती क्योंकि उसने कहा है दुकानदार को हमको इतना सस्ता करके दीजिए कि इस पे अठारह परसेंट जीएसटी लगने के बाद मेरा नाइन फोर्टी फोर रुपीज आ जाए। तो अब ओरिजिनल प्राइस मुझे मालूम नहीं है, let's original price भी एक्स है ना। अब इस पे ही जीएसटी लगना है, जीएसटी जो भी लगना है वो अठारह परसेंट इस पे लगना है। तो इसका मतलब है जो ये प्राइस पे कर रही है, जिसे हम कहते हैं प्राइस इंक्लूडिंग, मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखा P I G S T, price including G S T कैसे निकलेगा? आपका टैक्सेबल अमाउंट जितना था प्लस जीएसटी, इसी से निकलेगा ना। तो बस पुट कर दो भाई, जो आप सोच रहे हो रियल लाइफ में बस वो करना है। टैक्सेबल अमाउंट आपका है एक्स और प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी निकालेंगे तो अठारह परसेंट ऑफ एक्स है ना। जीएसटी जीएसटी कितना निकलेगा? अठारह परसेंट, पर किसका निकलेगा? एक्स का निकलेगा। और पीआई जीएसटी कितना है? Nine hundred forty four, that is price including G S T. और सिंप्लीफाई कर दीजिए, यहाँ पे आ जाएगा वन हंड्रेड एटीन एक्स, आपने एल सी एम लिया, एल सी एम आया हंड्रेड और यहाँ पे हो गया नाइन फोर्टी फोर। क्रॉस मल्टीप्लाई करना एकदम अलाउड है, तो नाइन फोर्टी फोर, देखिए जब तक सिंगल फ्रैक्शन नहीं आता, यहाँ सिंगल फ्रैक्शन बन गया था, इस x और इस एटीन एक्स को हमने सिंगल फ्रैक्शन बना लिया, इंटू हंड्रेड। हाँ फटाफट कैलकुलेट करो साथ साथ में, निकालो जल्दी से। वन हंड्रेड एटीन से इसको डिवाइड कर देंगे, कटेगा क्या? हाँ चेक करते हैं, चेक करते हैं। टू टू फाइव जा, टू नाइन जा और टू फाइव जा जीरो जा,
आठ सौ।
और ये कट रहा है फिफ्टी नाइन वन जा, फिफ्टी नाइन वन जा, और कितना आ रहा है फिफ्टी नाइन एटीन जा। ठीक है, आपका आंसर आ रहा है एट हंड्रेड। तो एट हंड्रेड क्या है आपके पास? आपका है टैक्सेबल अमाउंट, ये रहा। ओरिजिनल प्राइस कितनी है आपकी? Eight hundred. और क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, दुकानदार ने कितना डिस्काउंट दिया है उस पर, तो दुकानदार को तो पूरा ही डिस्काउंट देना पड़ गया है ना। नौ सौ चौवालीस रुपए की चीज बेची उसको, ठीक है, आठ सौ में उसको दे दिया, तो पूरा ही पूरा वन हंड्रेड फोर्टी फोर क्या आ गया, उसका डिस्काउंट आ गया। ठीक है ना, दुकानदार को पूरा ही one hundred forty four rupees discount देना पड़ गया, क्योंकि वो आठ सौ की चीज दुकानदार को पड़ी और उस पर वन फोर्टी फोर उसको जीएसटी पड़ गया और जीएसटी दुकानदार ने खुद भर दिया। क्लियर है? नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कहां है?
और शॉपकीपर मार्क्स अप, मैंने कहा था जब तक ये कंसेप्ट पूरा नहीं होगा हम थमने रुकने वाले नहीं हैं, और मैं आपको भी नहीं कहूंगा रुकना थमने के लिए। और shopkeeper marks up, marks up मतलब दाम बढ़ा देता है। कितना दाम बढ़ाता है शॉपकीपर? टेन परसेंट अबव, दस परसेंट दाम चढ़ा देता है। जो भी list-price होती है, है ना, जो भी उसकी टैग प्राइस होती है, उस पर दस परसेंट दाम चढ़ा देता है और उसके बाद उस पर पाँच परसेंट डिस्काउंट करता है। बेवकूफ़ बनाता है कस्टमर को। <laughs> दाम पहले बढ़ाता है दस परसेंट और फिर पाँच परसेंट की छूट दे देता है। तो सबसे पहले तो आपको प्राइस मालूम नहीं है क्या है। चलो सबसे पहले क्या करते हैं, let the price be, let the original price be X, ठीक। और दुकानदार ने कितना दाम बढ़ाया, मार्कअप प्राइस कितनी रखी, ten percent above the list price, यही आपकी list-price है, ठीक। और इस पे मार्कअप कितना कर दिया, टेन परसेंट बढ़ा दिया, तो इसको टेन परसेंट इंक्रीज करोगे तो ये वैल्यू आएगी इतनी। टेन परसेंट ऑफ एक्स में एक्स ऐड कर देंगे, आ जाएगा। अब उसके बाद क्या किया, डिस्काउंट दे दिया। कितना डिस्काउंट दिया, डिस्काउंट दिया है फाइव परसेंट। तो डिस्काउंट कटने के बाद जो अमाउंट आता है उसको हम लोग बोलते हैं टैक्सेबल अमाउंट। डिस्काउंट कट करने के बाद, और इसका फॉर्मूला क्या था, mark price into hundred minus discount percent upon hundred. कई बार ये फॉर्मूला आ चुका है, अब तो मेरे सुपरस्टार्स एकदम नहीं भूलने वाले हैं। और हमारे पास मार्क प्राइस कितनी है, hundred and ten x upon hundred into hundred minus discount. Discount कितना है हमारे केस में, फाइव अपॉन हंड्रेड। सिंप्लीफाई कर दिया जाए, चलो सिंप्लीफाई करते हैं फटाफट, साथ साथ में करो। इससे क्या आ जाएगा आपके पास, टैक्सेबल अमाउंट आ जाएगा। फटाफट साथ साथ में करो। आपको क्या करना है, hundred and ten upon hundred into ninety five into ninety five, ninety five का फाइव समझ में नहीं आ रहा है, into ninety five upon hundred. Solve कर लिया। क्या करना है आपको, पहले तो जीरो यहां से कैंसिल कर देते हैं, इलेवन इंटू नाइन्टी फाइव कर दो, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, इलेवन नाइन जा ninety nine plus five, ninety nine plus five one hundred four, ठीक है, upon upon one two three, तीन जीरो है ना, एक दो तीन, तो आप तीन डेसिमल बाद पॉइंट लगा देंगे, कितना आ जाएगा one point zero four five x. ये क्या आ गया आपके पास, ये आपके पास आ गया टैक्सेबल अमाउंट, ठीक है, पक्का टैक्सेबल अमाउंट आ गया। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन में कह रहा है कि consumer को कितना देना है, जीएसटी के रूप में देना है, सॉरी एसजीएसटी के रूप में देना है, कितना? ट्वेल्व फिफ्टी फोर। कितना देना है? Twelve fifty four. तो S G S T twelve hundred fifty four given है और हमको C G S T sorry G S T मालूम है कितनी है, ट्वेल्व परसेंट है, तो इसका मतलब six percent C G S T का परसेंट भी होगा। एस जी एस टी का परसेंट कितना होगा? Six percent. कैसे मालूम? क्योंकि G S T twelve percent दोनों को ऐड करके आती है, सी जी एस टी और एस जी एस टी, तो सी जी एस टी भी सिक्स रहा होगा और एस जी एस टी भी सिक्स है। तो अब ये कैसे आया होगा, आइए देखते हैं। इसी टैक्सेबल अमाउंट का सिक्स परसेंट निकाला होगा, तो एस जी एस टी कैसे आया होगा? S G S T percent of taxable amount करके निकाला होगा। टी ए मतलब टैक्सेबल अमाउंट, ठीक है। और हमारे पास एस जी एस टी है twelve fifty four into six by hundred into one point zero four five x. Criss cross करने में देरी है? नहीं, कोई देरी नहीं है। हंड्रेड ऊपर जाने वाला है, सिक्स और ये वैल्यू नीचे आने वाली है। चलिए करते हैं फटाफट साथ साथ में। One two five four hundred गया ऊपर, नीचे आया six multiplied by one point zero four five. This will give you list price. X आपका क्या है? list price है। ये रहा आपका list price आ जाएगा।
Twenty one
कितना आ गया?
twenty one thousand eight hundred forty point five.
Forty
हाँ, point five.
Point five. थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा आपको, मैंने फटाफट लिख दिया answer twenty one thousand eight hundred forty point five. आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा x। X आपका क्या है? list price है twenty one thousand eight hundred forty point five. ठीक आ गया। अब क्वेश्चन क्या है आपका? Find the price the consumer has to pay. Consumer को क्या देना है? consumer को तो पूरा पैसा देना है। ये रहा टैक्सेबल प्राइस, निकाल देंगे consumer का। कैसे? मल्टीप्लाई करके टैक्सेबल अमाउंट पहले निकालेंगे consumer का, कितना टैक्स लगने वाला है, जल्दी जल्दी फटाफट करो। One point zero four five और x की वैल्यू आपने अभी जस्ट निकाला, कितनी निकाली? Twenty one thousand eight hundred forty point five. थोड़ा कैलकुलेशन है, थोड़ा मेहनत है आपको। यस, मैंने x लिख दिया, सब्सटीट्यूट कर दिया x की वैल्यू। x की वैल्यू ये आई है ऊपर आपके पास, बस ये सब्सटीट्यूट करनी है, इससे टैक्सेबल अमाउंट निकल आएगा। कितना आ रहा है टैक्सेबल अमाउंट आपका?
आपको बस मल्टीप्लाई करना है, one point zero four five को मल्टीप्लाई करना है two one eight four zero point five, इसे मल्टीप्लाई करना है। थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, है ना।
Two two
चलो जल्दी जल्दी बताओ फटाफट कितना आ रहा है।
two two twenty two thousand eight hundred twenty three point three three double two five.
हाँ बस आपके डेसिमल प्लेसेस जो आ रहे होंगे, चार डेसिमल प्लेसेस आ रहे होंगे, आपको चारों डेसिमल प्लेस पे से राउंड ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। ये तो हो गया आपका टैक्सेबल अमाउंट, और इस पे टैक्स कितना देना होगा आपको, C G S T S G S T दोनों ही देना पड़ेगा। आपके पास सी जी एस टी है ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी फोर, तो एस जी एस टी भी तो सी जी एस टी भी तो उतना ही होगा, दोनों सेम होते हैं ना। ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी फोर आप ऐड कर दीजिए। टोटल टैक्स कितना है ये भी पता चल जाएगा आपको। टैक्स कितना आ रहा है आपके पास, आपके पास टैक्स आ रहा है, करेक्ट आ गया tax two thousand five hundred eight, इसमें two thousand five hundred eight और ऐड कर दो, two thousand five hundred eight इसमें और ऐड कर दो। ये आपका फाइनल प्राइस है जो कस्टमर को पे करना है। थोड़ा कैलकुलेशन है। फाइनल प्राइस कैसे निकला आपका? फाइनल प्राइस निकालने के लिए आपने टैक्सेबल अमाउंट प्लस जीएसटी दोनों को जोड़ के दे दिया। टैक्सेबल अमाउंट ये रहा आपका twenty two thousand eight hundred twenty three point three two plus G S T. G S T आपने अभी जस्ट निकाला, ये रहा जीएसटी, ठीक है ना, ऐड कर दूं, ये रहा। हाँ, आपको दो डेसिमल के बियॉन्ड अगर डेसिमल के बाद पैसा आता है तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, या राउंड ऑफ कर देंगे लास्ट के थर्ड डिजिट को। आपके पास आंसर आ रहा है twenty five thousand three hundred thirty one point three two. Clear है, कंफर्म है? चलो, तो इस तरीके से आपने क्या कर दिया, ये भी ये भी क्लियर कर दिया। स्क्रीनशॉट ले लो, डाउट लगे तो, कंफ्यूजन हो तो मुझसे पूछो, ठीक है। कैसे पूछोगे? हाँ, मैंने अपना अब फेसबुक और अब मैंने अपना आ, क्या इंस्टाग्राम भी चालू कर दिया। मैं थोड़ा बहुत सीख रहा हूँ इंस्टाग्राम। हाँ, आप मुझे इंस्टाग्राम में भी डी एम कर सकते हैं, ठीक है, मैं चेक करता हूँ पर्सनली भी अब। चलिए अगला क्वेश्चन आते हैं फटाफट। अब्दुल अ मैन्युफैक्चरर, तो अब्दुल एक मैन्युफैक्चरर है और sells product worth rupees twenty two thousand four five hundred within the state, ठीक है। चलो सेल कर रहा है, सेल कर रहा है ना, तो सेल कर रहा है कितने का, two lakh twenty five thousand. जब ये सेल परचेज का क्वेश्चन आ जाता है ना तो समझ जाओ इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन आ गया। क्या चीज? इनपुट और आउटपुट का क्वेश्चन आ गया, क्योंकि सेल भी करना है, बेचना भी है, खरीदना भी है। अभी तक आप कंज्यूमर थे तो ये सब झमेला नहीं आ रहा था ना, आउटपुट सी जी एस टी ना input C G S T, no बवेला। इसमें करना पड़ेगा ये बवेला। क्या लिखा है? सेल कर रहा है इतने का और सेल कर रहा है तो जीएसटी का रेट कितना है? अठारह परसेंट। जब भी बेचेगा तो क्या बेचेगा? तैयार सामान बेचेगा कि कच्चा सामान बेचेगा? तैयार सामान। तो इसको जीएसटी क्या निकालना पड़ेगा? आउटपुट। मैंने बताया था ना बेचने पे आउटपुट लगता है, कितना लगेगा? ट्वेंटी एटीन परसेंट। ये है जीएसटी कितना है? एटीन परसेंट, और आउटपुट जीएसटी एटीन परसेंट है तो eighteen percent of two lakh twenty five thousand. साथ साथ में कैलकुलेट करो जल्दी जल्दी, निकाल रहे हो ना तुम लोग? हाँ, एटीन को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एटीन को मल्टीप्लाई करेंगे two two five zero, eighteen zero जा जीरो, एटीन फाइव जा नाइन्टी, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और nine forty five, eighteen to जा थर्टी सिक्स और फोर, थर्टी सिक्स और फोर, फोर्टी। I hope ये आ रहा है। Forty thousand five hundred ninety rupees तुम्हारा क्या आ रहा है, इसका जीएसटी आउटपुट आ रहा है, क्योंकि बेचने पे आउटपुट जीएसटी होता है। ठीक है, अब खरीद भी रहा है शॉपकीपर, बाय भी तो कर रहा है। ये लिखा है बायज गुड्स वर्थ रुपीज इतना, तो बाय कर रहा है मतलब परचेज कर रहा है। परचेज कर रहा है कितने का? एक लाख बीस हजार का परचेज कर रहा है। अच्छा, परचेज कर रहा है वो भी विद इन the state कर रहा है। ठीक है, अब मैंने दोनों अलग अलग जीएसटी नहीं निकाला है, सी जीएसटी एस जीएसटी अलग अलग निकाला है, कोई पूछा भी नहीं है तो जरूरत भी नहीं है। ठीक है ना, जब आपसे स्पेसिफिकली नहीं पूछेगा कि एस जीएसटी कितना है, सी जीएसटी कितना है, तो आप मत निकालिएगा, सीधे आप आ जाइए। अब ये ट्वेल्व परसेंट लगेगा। क्यों ट्वेल्व परसेंट क्यों लगेगा? क्योंकि जब भी एक मैन्युफैक्चरर खरीदता है तो रॉ मटेरियल खरीदता है, एक प्रोड्यूसर खरीदता है तो फिनिश गुड नहीं खरीदता है। प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर क्या खरीदता है? हमेशा रॉ मटेरियल खरीदता है, तो उसका जीएसटी लगेगा, वो इनपुट लगेगा। खरीदने पे आप जानते ही इनपुट लगता है, तो उसका इनपुट जीएसटी है ट्वेल्व परसेंट। ट्वेल्व परसेंट किसका? इसका। तो निकाल लो twelve percent, twelve percent of one lakh twenty thousand कितना आ जाएगा? ट्वेल्व ट्वेल्व जा वन फोर्टी फोर और दो जीरो, तो आपके पास दोनों ही आ चुका है, ठीक है, आपके पास दोनों वैल्यू आ गई है। एक आपके पास आ गया है आउटपुट जीएसटी, एक बात आपके पास इनपुट जीएसटी। क्वेश्चन में क्या है, find the amount of G S T he has to pay. तो शॉपकीपर को जीएसटी पेबल निकालना है, जितना जीएसटी पे करना है। और जीएसटी पेबल का फॉर्मूला बहुत आसान है। क्या फॉर्मूला है? Output output G S T minus input G S T, simple सा फॉर्मूला है। और आउटपुट से इनपुट माइनस कर दो, आपके पास है माइनस कर दो यहाँ से, यहाँ बचा जीरो, यहाँ बचा नाइन, फिफ्टीन में से फाइव में से फोर गया वन, टेन में से फोर गया सिक्स, एंड फोर में से वन गया, सॉरी थ्री में से वन गया two. So your answer is rupees twenty six thousand one hundred ninety. That's it. क्या कहते हैं, समझ में आ गया होगा? समझ में आ गया होगा तो यहां पर लाइक बनता है, क्योंकि लगातार लगातार दो घंटे से मैं और आप बैठे हैं, आपको पता ही नहीं चला कि किस तरीके से दो घंटा भी बीत गया। क्या कहते हो, है ना? चलिए, अच्छा दो घंटा नहीं हुआ पूरा, <laughs> अप्रॉक्सीमेटली मैं देख रहा था दो घंटा हो गया। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं। इस बार एक लैपटॉप और खरीदते हैं ना, इससे पहले भी एक लैपटॉप खरीदा था, एक और डेल का खरीदते हैं इस बार। चलो, तो वैसे मैंने डेल का डेस्कटॉप खरीद लिया था रिसेंटली। तो डेल का लैपटॉप है, कितने का है? एट्टी फोर थाउजेंड का है। चलो, डेल के लैपटॉप वैसे ही बड़े महंगे होते हैं। और dealer gave a discount of twenty percent, ठीक है, डिस्काउंट है ट्वेंटी परसेंट, और एक और डिस्काउंट है टेन परसेंट, दो डिस्काउंट हो गया। सबसे पहले क्या निकालना है? Taxable amount. तो टैक्सेबल अमाउंट का फॉर्मूला आ जाओ, टैक्सेबल अमाउंट का फॉर्मूला जल्दी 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 बताओ। यस, लिखा अपनी अपनी कॉपी में? चलो बता नहीं पा रहे थे ना, कोई बात नहीं। फॉर्मूला सिंपल है, hundred minus discount percent upon hundred into दो बार करेंगे, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट, दो बार है ना, दो बार, दो बार, ठीक है ना, दो बार था ये, दो बार करेंगे और पुट कर देंगे। आपके पास मार्क प्राइस कितनी है? लिस्ट प्राइस मार्क प्राइस है एट्टी फोर थाउजेंड। साथ साथ में कैलकुलेट करो, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट, पहला डिस्काउंट कितना है ट्वेंटी, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी क्या बचा आपके पास? एट्टी अपॉन हंड्रेड। अगला डिस्काउंट कितना है? Ten percent, so hundred minus ten this gives you ninety. चलिए एक दो एक दो, दो जीरो खत्म हो गए, एक जीरो यहां से एक जीरो यहां से। So now now you have eight forty multiplied by seventy two. जल्दी करके मल्टीप्लाई करके बताओ जल्दी से, एट फोर्टी टू को सेवेंटी टू से मल्टीप्लाई करो। कर लिया मल्टीप्लाई? हम्म
Sixty thousand Four hundred eighteen.
Four hundred.
Eighty eight zero eighteen.
चलो अच्छा, कैलकुलेशन मिस्टेक है। चलिए ये तो आपका आ गया टैक्सेबल अमाउंट, कर दिया आपने, मल्टीप्लाई कर दिया, sixty thousand four hundred eighty आ गया। बट आपको अगला स्टेप क्या करना है, आपको निकालना है total amount of G S T. तो जीएसटी किस पे लगता है? हमेशा टैक्सेबल अमाउंट पे लगता है। और जीएसटी कितना है इस बार? Twenty eight percent. So G S T कितना? ट्वेंटी एट परसेंट। किस पे निकालेंगे? टैक्सेबल अमाउंट पे निकालते हैं हमेशा। जल्दी जल्दी फटाफट कैलकुलेशन करना शुरू करो। ये जीरो ये जीरो सिंप्लीफाई हो गया। अच्छा पहले मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी एट को, ठीक है। इधर देखो फटाफट जल्दी से, पहले जीएसटी को मल्टीप्लाई करो six zero four eight twenty eight और उसको मल्टीप्लाई करो अपॉन टेन कर दो, ठीक है ना। टेन करने का मतलब होता है, जानते हो ना, एक डेसिमल के बाद, यस यूनिट के एक डेसिमल बाद डेसिमल लगा देंगे।
Double six one six nine three four point four.
कितना आएगा आपके पास? मल्टीप्लाई करने पे आएगा one six nine three four four आ जाएगा, और डिवाइड बाय टेन करना है, सो आपके पास जीएसटी आ जाएगा one six nine three four point four. क्योंकि नीचे टेन है इसीलिए एक डेसिमल बाद वन प्लेस के बाद आप डेसिमल लगा देंगे। तो ये हो गया जीएसटी जितना कस्टमर को देना है। अब क्वेश्चन क्या पूछा है? फाइनल प्राइस अर्थात टोटल प्राइस कस्टमर को कितना देना होगा। तो मैंने बताया था जब भी फाइनल प्राइस या टोटल प्राइस जो कस्टमर को पे करना होता है वो दोनों देना होता है। आप खरीदने गए तो आपको सिर्फ क्या देना है? टैक्सेबल अमाउंट नहीं, सिर्फ टैक्सेबल अमाउंट नहीं देना है। टैक्स कौन भरेगा भाई? टैक्स भी तुम ही भरोगे। तो टैक्सेबल अमाउंट प्लस जीएसटी दोनों दोगे। प्लस करो जल्दी से, six zero four eight four zero plus one six nine three four point four, दोनों को प्लस कर लो। प्लस कर लेते हैं six zero four eight zero और one six nine three four point four करते हैं। यहाँ पर आ रहा है four eight three eleven nine और फोर थर्टीन और वन फोर्टीन और one, and this gives you seven. थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट तभी आपकी होगी, हाँ आपकी कैलकुलेशन फास्ट अपने आप हो जाएगी जब आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे, करते करते भी एक्चुअली फास्ट हो जाती है, ठीक है। इन केस कोई मिस्टेक लग रही है तो please do let me know if there is any calculation mistake, क्योंकि मैं भी रैंडमली आपके साथ तेजी से आपके साथ कैलकुलेशन कर रहा हूं, कंधे से कंधा मिलाते हुए कैलकुलेशन कर रहा हूं, ठीक है। तो इन केस कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है, do let me know, I will be happy to correct it also, ठीक है। तो इस तरीके से आपका आंसर आ गया, तीनों आंसर आ गया आपके पास, टैक्सेबल अमाउंट भी आ गया आपके पास, यहां पर आ टैक्सेबल अमाउंट और जीएसटी, ये रहा जीएसटी पेबल और ये रहा फाइनली जितना फाइनल अमाउंट कस्टमर को देना है। चलो अब The end कर देते हैं इसको। और एक ही बात कहूंगा कि अगर आपने यस आपने अगर साथ में प्रैक्टिस किया है, मैं ये प्रॉमिस करता हूं कि अगर आपने साथ में लगाया मेरे मैथ्स और या न्यूमेरिकल के सारे चीज़, तो मैं इतना वचन दे रहा हूं कि आपको कहीं और कुछ और करने की ज़रूरत नहीं होगी। बस ज़रूरत है तो ईमानदारी से sir tarun rupani के साथ लगाने की। मैंने आपके सारे सब्जेक्ट्स, मैथ्स नहीं, सारे सब्जेक्ट्स के ऑलरेडी वीडियोस बहुत सारे डाल रखे हैं और मेरे ही यस मेरे ही स्टेट टॉपर्स इस समय हैं। आपके कई सारे स्टेट के टॉपर्स आपके sir tarun rupani चैनल से ही हैं और यकीन ना हो तो उनके दिए गए मैसेजेस पढ़ लीजिए, इस कमेंट बॉक्स में कमेंट्स चेक कर लीजिए, जो ढेर सारा प्यार आप लोगों से मिला है, इसी से इतनी हिम्मत आ पा रही है। अभी आप देखेंगे स्क्रीन से मैं अगर टाइम दिखाना चाहूँगा तो आप देखेंगे अप्रॉक्सीमेटली ट्वेल्व पार कर रहा होगा। टाइम भी देख सकते हैं, रात का समय है, रात का बारह बजकर पांच मिनट, और मेरे साथ आप हैं लाइव, इसीलिए मेरे पास इतना दम, इतना ताकत, इतना जुनून है आपको कराने के लिए। So thank you and love you and God bless you all. और इसी तरह से लगातार क्लासेस हम बनाते रहेंगे। इन केस इन केस आपको अभी भी किसी भी चीज में कोई कंफ्यूजन हो, सिर्फ एक काम करिए, यूट्यूब पे जाइए, चैप्टर का नाम लिखिए, चैप्टर का नाम लिखिए और आगे लिख दीजिए बाय sir tarun rupani, और आपको मेरे बनाए लेसन वीडियोस जरूर मिल पाएंगे। हाँ, नोट्स के लिए अगर आप परेशान हो रहे हैं, क्या कहते हो, नोट्स के लिए परेशान हो रहे हो, तो नोट्स के लिए आपको करना पड़ेगा, एक वेबसाइट है sir tarun rupani dot com. हाँ, sir tarun rupani dot com ये वेबसाइट है जो मैंने स्पेसिफिकली आपके लिए बनाई है। और इस वेबसाइट में, हाँ इस वेबसाइट में, कहाँ है वेबसाइट भाई, इस वेबसाइट में आपको मेरे बनाए, हाँ ये है sir tarun rupani dot com, ये है, मैं स्क्रीन पे खोल दे रहा हूं, ये है वो website sir tarun rupani dot com. आप यहां पर आइए, इस पे रजिस्टर करिए, रजिस्टर पे क्लिक करिए, ठीक है। रजिस्टर पे आपको क्या करना है, अपना नाम, अपना ईमेल डालना है, ईमेल पे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी को रिकॉर्ड करना है, वेरीफाई हो जाएगा ओ टी पी। अपने मन से कोई पासवर्ड डालिए और फिर अपना क्लास सेलेक्ट कर लीजिए, आपका क्लास सेलेक्ट कर लीजिए और फिर अपना कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए। साइन अप एक बार करना है, रजिस्टर एक बार करना है, उसके बाद आप बार बार लॉगिन करते रहेंगे। उसके बाद आपको हर बार क्या करना है, लॉगिन करना है यहाँ से, that's it. और आपको कोई भी नोट्स चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आप इससे ले सकते हैं। So thank you and love you and God bless you, but bye from now.